हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं आप लोगों के लिए Big Data की Unit 5 की वीडियो लेकर आ गया हूं। और जैसा कि मैंने पिछले यूनिट्स की वीडियो अपलोड किया, Unit 1, Unit 2, Unit 3, Unit 4, और आप लोगों ने बहुत सारा प्यार दिया, बहुत सारे लाइक कमेंट करके मुझे बताएं और नेक्स्ट वीडियो की डिमांड भी आप लोगों ने किया। तो आप लोगों के लिए मैं लेकर ये वीडियो आ गया हूँ। I hope कि आप इस वीडियो को एंजॉय करेंगे और इस वीडियो का टारगेट हम लोग 300 लाइक्स का रख रहे हैं। I hope कि यार आप लोग पूरा कर दोगे और कमेंट करके एटलीस्ट मुझे इतना बता दो कि ये वीडियो हेल्पफुल है कि नहीं है। मुझे ये बता दो कि हाँ मैंने 5 यूनिट की वीडियो अपलोड किया तो आपको ये हेल्पफुल रही कि नहीं रही, क्योंकि ये लास्ट वीडियो हो Big Data की। तो I hope आप मेरे लिए एटलीस्ट इतना करेंगे। मैं यार आप लोगों के लिए देखो वीडियो बना रहा हूँ, Unit 1 2 3 4 5 की मैंने बनाकर आप लोगों के लिए अपलोड किया, तो एटलीस्ट आप लोग तो मेरे लिए इतना कर सकते हो। तो अभी एक लाइक तो मेरे लिए कर दो और एक कमेंट करके बता दो कि हाँ वीडियो, सभी वीडियो हेल्पफुल रहे, ठीक है। तो चलो वीडियो को एंजॉय करते हैं हम लोग।
तो फ्रेंड्स अब हम बात करते हैं Unit 5 की और हमेशा की तरह जान लेते हैं कि किन किन टॉपिक्स के बारे में इस पूरे वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो हम लोग बात करेंगे हडूप इकोसिस्टम फ्रेमवर्क की, जिसमें आपका आता है Pig, Hive एंड HBase, ठीक है। तो एक एक करके इन तीनों को ही हम इस पूरे वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो Pig के अंदर हम लोग देखेंगे introduction to Pig, execution mode of Pig, comparison of Pig with databases, बहुत सारे डेटाबेसेस होते हैं, कैसे Pig उनसे डिफरेंट है, वो सभी चीज़ें हम लोग यहाँ पे देखने वाले हैं। फिर Grunt के बारे में देखेंगे, Pig Latin जो कि एक स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज है उसके बारे में देखेंगे, User Defined Function जिसका शॉर्ट में UDF कहते हैं इसके बारे में डिटेल से देखेंगे, एंड Data Processing operators के बारे में देखेंगे। फिर इसके बाद Hive के अंदर हम क्या क्या चीज़ें डिस्कस करेंगे उसे देख लेते हैं। Hive के कॉन्सेप्ट को सबसे पहले देखेंगे कि Hive एक्चुअल में होता क्या है, फिर Hive के आर्किटेक्चर एंड installation को देखेंगे, कंपैरिजन विद ट्रेडिशनल databases से देखेंगे, HiveQL को देखेंगे, Querying data and user defined function को देखेंगे, Sorting and aggregating देखेंगे, Map Reduce के scripts को देखेंगे, ज्वाइन देखेंगे, Subqueries को देखेंगे, ठीक। फिर उसके बाद हम लोग HBase के अंदर, HBase के अंदर HBase concept को सीखने वाले हैं। फिर HBase versus RDBMS, system design, ZooKeeper, IBM big data strategy, introduction to InfoSphere, big insights and big sheets, introduction to big SQL. तो इतने सारे टॉपिक्स इस पूरे वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं। तो जितने भी टॉपिक्स मैंने चूज़ किए हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो पूरे वीडियो को बहुत ही ध्यान से समझिएगा। और इस वीडियो को सबसे पहले तो यार एक लाइक कर दो और मुझे कमेंट करके बता दो कि आप वीडियो स्टार्ट करने जा रहे हो, ठीक। तो सबसे पहले बात करते हैं हडूप इकोसिस्टम फ्रेमवर्क की, ठीक है। तो इसमें सबसे पहले नंबर पर आता है Pig एप्लीकेशन, फिर उसके बाद Hive एंड HBase के बारे में हम लोग बातें करेंगे। तो चलो सबसे पहले हम Pig एप्लीकेशन को समझते हैं। तो चलो सबसे पहले जान लेते हैं हम Pig एप्लीकेशन की, ओके। तो यहाँ पर Pig एप्लीकेशन बहुत ही ध्यान से आप समझिएगा। तो सबसे पहले पॉइंट की हम लोग बात करते हैं, तो Pig is a high level platform और tool which is use to process large data set. अब देखो यहाँ पे Pig क्या है, Pig जो है एक हाई लेवल प्लेटफॉर्म या कह सकते हैं ये टूल्स है, जिसका यूज क्यों किया जाता है, लार्ज डेटा सेट को प्रोसेस करने के लिए। लार्ज डेटा सेट का मतलब क्या है, जो भी आपका डेटा होता है टेराबाइट, टेराबाइट पेटाबाइट में जो भी आपका डेटा होता है वह जो लार्ज सेट में ही तो है, तो उसको प्रोसेस करने के लिए ये एक टूल है जिसका नाम है Pig, ठीक। उसके बाद देखो, it provides a high level abstraction for processing over the map reduce. देखो ये हाई लेवल एब्स्ट्रैक्शन प्रोवाइड करता है। एब्स्ट्रैक्शन का मतलब क्या है कि जैसे मान लीजिए मैं एक एग्जांपल आपको बताता हूँ, जैसे कि मान लीजिए आप एटीएम में पैसा निकालने जाते हो तो आप एज ए यूजर बस जाते हो पैसा निकालने, आपको कोई मतलब नहीं होता है कि एटीएम के अंदर कौन सी फंक्शनैलिटी चल रही है, क्या चीज़ें कैसे प्रोसेस हो रही है, आपको कोई मतलब नहीं होता है, बस आप पैसे निकालते पैसे लेकर चले आते हैं। तो एज ए क्या हुआ यहाँ पर, क्या हो रही है चीज़ें कि आपको वहाँ पर एब्स्ट्रैक्शन प्रोवाइड किया जा रहा है, यानी कि आपको पीछे की फंक्शनैलिटीज कोई मतलब नहीं है, बस आपको पैसे निकालने से मतलब है, यानी कि जीचे, पीछे जितनी भी चीज़ें हो रही हैं वो एज एब्स्ट्रैक्शन लेवल पे हैं, ठीक। वैसे ही ये भी एब्स्ट्रैक्शन एक लेवल प्रोवाइड करता है, यानी कि जो Map Reduce पे जो भी प्रोसेसिंग हो रही होती है ना वो एज एब्स्ट्रैक्शन के जैसे हो रही होती है, पता नहीं चल रहा होता है कि प्रोसेसिंग भी हो रही है। लेकिन Pig अगर हम वहाँ पे यूज कर देते हैं तो जो प्रोसेसिंग होती है बहुत ही फास्ट हो जाती है। ओके, तो चलो सेकंड पॉइंट को समझते हैं। It provides high level scripting language. ये जो है ना एक स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज को प्रोवाइड करती है। स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज आप लोग समझ रहे होंगे, जावा स्क्रिप्ट का नाम आप लोग सुने होंगे, तो उसे शॉर्ट में जेएस बोलते हैं। तो जावा स्क्रिप्ट भी एक स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज है। पाइथन का नाम आप लोग सुने होंगे, तो पाइथन भी एक स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज है, ठीक। तो ये भी एक हाई लेवल स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज को प्रोवाइड करता है जिसका नाम है Pig Latin. इस Pig Latin को आप याद कर लीजिए, ये हमेशा बार बार आपको परेशान करने वाला है, ठीक है। तो Pig Latin को याद कर लो। फिर उसके बाद देखो, which use to develop the data analysis codes. अब देखो इस Pig Latin स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज हम यूज क्यों करते हैं, इसका यूज हम डेटा एनालिसिस कोड को डेवलप करने के लिए करते हैं। याद रखिए, डेटा एनालिसिस कोड को डेवलप करने के लिए हम Pig Latin स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज को यूज करते हैं, ठीक। I hope कि आपको सेकंड पॉइंट क्लियर हो गया होगा। थर्ड पॉइंट पर आते हैं, first to process the data which is stored in H D F S, ठीक। The programmer will write the script using the Pig Latin language. Third number पर बात करते हैं तो देखो यहाँ पर क्या है कि सबसे पहले एच डी एफ एस में आपका डेटा स्टोर होता है, ठीक है। तो सबसे पहले अगर आपको प्रोसेस करना है तो जो एच डी एफ एस में डेटा स्टोर है उसे लेंगे, ठीक। और प्रोग्रामर क्या करेगा, एक स्क्रिप्ट लिखेगा जो कि Pig Latin लैंग्वेज को यूज करके वो लिखेगा, ठीक। यानी कि एच डी एफ एस में आपका जो डेटा स्टोर है अगर उस पर हमें प्रोसेसिंग वगैरह करनी है तो प्रोग्रामर क्या करेगा, एक स्क्रिप्ट लिखेगा जो कि Pig Latin लैंग्वेज को यूज करके वो लिखेगा, ठीक। इंटरनली Pig इंजन, ये देखो Pig इंजन, इसको जैसे कहते हैं कि कंपोनेंट्स ऑफ अपाचे Pig, ठीक। अपाचे Pig जो है ना ये यार देखो ये अपाचे Pig है, ये एक टूल्स है, ठीक है। इसके अंदर जो आता है Pig इंजन आता है और Pig Latin आता है, इतना ध्यान देना, ये सारे कंपोनेंट्स है इसके, ठीक। तो देखो internally Pig engine converted all these script into specific map and reduce task.
अब देखो जो हम स्क्रिप्ट लिखते हैं, ठीक है, जो भी हम स्क्रिप्ट लिखते हैं वो क्या करता है, वो मैप एंड रिड्यूस के टास्क में उसे कन्वर्ट कर देता है, ठीक। But these are not visible to the programmer in order to provide high level of abstraction. अब देखो एब्स्ट्रैक्शन का मतलब आपको अब एटीएम से समझ रहे होंगे, यानी कि जितनी भी चीज़ें होती है ना ये प्रोग्रामर को विजिबल नहीं होती है, जैसा कि हाई लेवल एब्स्ट्रैक्शन प्रोवाइड करता है। यहाँ पर देखो जैसे प्रोग्रामर स्क्रिप्ट्स वगैरह लिखता है कि चलो मैप एंड रिड्यूस टास्क में डिवाइड हो जाएगा, हम एचडीएफएस में जो डेटा है उसे प्रोसेस करेंगे, तो जो प्रोग्रामर होता है ना उसको चीज़ें विजिबल नहीं हो रही होती हैं कि ये प्रोसेस भी हो रहा है, ठीक है। तो यही होता है हाई लेवल एब्स्ट्रैक्शन प्रोवाइड करता है, लेकिन पीछे हो रहा होता है, जिसकी वजह से प्रोसेसिंग बहुत ही ज़्यादा फास्ट हो जाती है। तो अभी एटीएम का आप एग्जांपल लेके समझ सकते हैं कि एब्स्ट्रैक्शन का मतलब क्या होता है, ठीक। I hope कि ये जो ऊपर के चार पॉइंट थे वो आपको क्लियर हो गए होंगे। तो फिफ्थ पॉइंट पर आते हैं, Pig Latin and Pig engine are two main components of Apache Pig tool. तो आप देखो एग्जाम में आपसे पूछ सकता है कि अपाचे Pig टूल के दो मेन कंपोनेंट्स बताओ, तो आप वहां पर Pig Latin and Pig engine को लिख सकते हैं। लिख सकते हैं क्या लिखेंगे ही, ये दो मेन कंपोनेंट्स इसके होते हैं, ठीक। The results of Pig always stored in H D F S. अब देखो प्रोसेसिंग करने के बाद कुछ रिजल्ट्स तो आएगा, तो जो रिजल्ट्स होता है वो आपका एच डी एफ एस में यानी कि हडूप डिस्ट्रीब्यूटेड फाइल सिस्टम में जाके वो स्टोर होता है। I hope कि आपको Pig एप्लीकेशन अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो एक लाइक तो बनता है, जाओ फटाफट एक लाइक करो पहले। अब बात करते हैं नीड ऑफ Pig. आखिर में यार Pig की हमें ज़रूरत क्यों पड़ी, ठीक है। पहले भी तो बहुत सारे टूल्स थे, तो आखिर में Pig आया क्यों, ठीक है। तो ये समझने की कोशिश करते हैं हम लोग। One limitation of map reduce is that the development cycle is very long. अब देखो जब हम Map Reduce यूज करते थे, आपको पता है ना कि हम इनपुट देते थे, मैपिंग करते थे, फिर शिफ्टिंग, शफलिंग, फिर बाद में आपका रिड्यूसिंग वगैरह फेस आता था, ठीक है। तो जो Map Reduce में जो प्रोसेसिंग होती थी ना और जो डेवलपमेंट साइकिल थी ना वो बहुत ही लंबी जा रही थी, ठीक है। तो उसे कम करना ही करना था ताकि हमारा टाइम कम लगे, ठीक। तो जैसे कि Map Reduce में क्या होता था, writing the reducer and mapper, reducer के लिए हम लोग कोड लिखते थे, मैपर के लिए कोड लिखते थे, कंपाइलिंग पैकेजिंग के लिए कोड था, ठीक है, submitting the job, retrieving the output, ये सब सारी चीज़ों के लिए कोड लिखना पड़ता था। तो ये क्या था यार, एक टाइम कंज्यूमिंग टास्क था। अब रहेगा ना यार, इतनी सब चार सारी चीज़ें हम लोग करेंगे तो टाइम तो कंज्यूम करेगा ही। तो इसी टाइम को कम करने के लिए अपाचे Pig को इंट्रोड्यूस किया गया, ठीक। तो Apache Pig reduces the time of development using a multi query approach. देखो अपाचे जो Pig आया ना, ये मल्टी क्वेरी अप्रोच को यूज करता है, जिसकी मदद से इसने टाइम टाइम को रिड्यूस कर दिया। अब आपको मैं बता देता हूँ मल्टी क्वेरी अप्रोच क्या होता है। यानी कि एक टाइम पे पहले क्या सिस्टम था कि हम एक टाइम पे बस एक ही क्वेरी को रन करा पाते थे, यानी एक क्वेरी लिखते थे फिर वो रन होती थी। लेकिन मल्टी क्वेरी अप्रोच में क्या होता है कि हम मल्टीपल मल्टीपल क्वेरीज हम लोग लिख लेते हैं, ठीक है, और मल्टीपल क्वेरीज हम लोग लिख लेते हैं, इन्हें सेम इसे सेमी कॉलन से हम लोग सेपरेट करते हैं। ये ध्यान दीजिएगा, जब भी आपसे कोई पूछे मल्टी क्वेरी अप्रोच क्या होता है, तो वहाँ पर आप बता सकते हैं कि पहले जो था ना कि वहाँ पर एक क्वेरी एक टाइम पे रन होती थी, ठीक है। जब मल्टी क्वेरी अप्रोच का कॉन्सेप्ट आया तो एक टाइम पे मल्टीपल क्वेरी को रन किया जाता है, एग्जीक्यूट किया जाता है, और जो क्वेरीज लिखी जाती है मल्टी क्वेरी अप्रोच के अंदर वो सेमी कॉलन के थ्रू उन्हें सेपरेट की जाती है, हर क्वेरी को सेमी कॉलन के थ्रू सेपरेट की जाती है, ठीक है। I hope कि चीज़ें आपको समझ में आ रही होंगी। तो बात करते हैं थर्ड नंबर पर, Pig is beneficial for programmers who are not from Java background. ये ध्यान देना, देखो बहुत सारे प्रोग्रामर्स होते हैं जो कि जावा बैकग्राउंड से नहीं होते हैं, कुछ लोग पाइथन में कोड करते हैं, कुछ लोग जावा स्क्रिप्ट यूज करते हैं, कुछ लोग स्कैला यूज करते हैं, बहुत सारी लैंग्वेज हैं, सभी लोग एक, एक लैंग्वेज तो पढ़ते नहीं हैं, सभी लोग डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेज पढ़ते हैं। तो जो जावा बैकग्राउंड से नहीं होते हैं ना, तो उनके लिए Pig जो है ना बहुत ही बेनिफिशियल है, ये मान के चलना, ठीक है। ऐसा नहीं कि आपको जावा नहीं आती तो Pig यूज नहीं कर पाएंगे, टूल्स को यूज कर पाएंगे। यहाँ पर देखो 200 lines of code uh, can be written in only 10 lines using the Pig Latin script language. अब देखो 200 लाइन अगर आप जावा में कोड लिखते हैं तो उतना सारे लाइन का काम ना 10 लाइन में ही आपका Pig Latin लैंग्वेज कर देगा। आप समझ रहे हो यार, कितना बड़ा एडवांटेज है ना ये। तो अब यूज करोगे आप तो यूज करना है यार। देखो अब 200 लाइन जहाँ पर लिखना पड़ेगा आपको 10 लाइन में ही आपका काम चल जा रहा है, तो मज़ा आने वाला ही है। तो ये सबसे बड़ा इसका एडवांटेज, जब एग्जाम में आपसे पूछे तो इसे हाईलाइट करके लिखिएगा, ठीक है। Then उसके बाद देखो programmers who have SQL knowledge needed less effort to learn Pig Latin. अब देखो एसक्यूएल जिसको नॉलेज पहले से है, एसक्यूएल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की प्रोग्रामिंग लैंग्वेज जिसको पहले से है ना एसक्यूएल की नॉलेज, अगर वो बंदा Pig को यूज करने जा रहा है तो उसे बहुत ही आसानी होगी, ठीक है। जैसे कि आप भी लोग डीबीएमएस में पढ़े होंगे ना, डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम में यार, SQL language, structured query language को आप लोग पढ़े होंगे, तो आप लोग तो फैमिलियर पहले से ही होंगे, तो आपको मज़ा आने वाला है अगर Pig को यूज करके आप Big Data में जो भी डेटा पर प्रोसेसिंग वगैरह करेंगे, ठीक। चलो इसके बाद देखते हैं फीचर्स ऑफ अपाचे Pig कि कौन कौन से फीचर्स हैं अपाचे Pig के। तो सबसे पहले हम देखते हैं रिच सेट ऑफ ऑपरेटर्स। इसके पास कुछ रिच सेट ऑफ ऑपरेटर्स हैं, जैसे कि फिल्टर्स, ज्वाइन, सॉर्ट और भी बहुत सारे ऑपरेटर्स होते हैं, ठीक। सेकेंड नंबर क्या, ईज ऑफ प्रोग्रामिंग। देखो सबसे पहली चीज़ तो ईजी टू लर्न है, बहुत ही आसानी से आप इसे सीख सकते हैं। रीड राइट बहुत ही आसान है, वही है कि यार रीड राइट में आसान कैसे है कि यार इतना सारा लाइन जावा में लिखना पड़ता है, यहाँ पे बहुत ही कम लिखना पड़ता है, और जो इसकी लैंग्वेज है वो काफ़ी ईजी है, ठीक है। Specifically for SQL programmer, specially for SQL programmer, जो एसक्यूएल प्रोग्रामर होते हैं ना उनके लिए तो बहुत ही ईजी है, क्योंकि अगर वो एसक्यूएल में पहले से कोड कर रखे हैं ना तो बहुत ही आसानी होगी Pig Latin में आपको कोड करना, ठीक। अब देखो लाइन्स ऑफ कोड, तो फ्यूअर लाइन्स ऑफ कोड जैसे कि मैंने बताया अभी पीछे की 200 लाइन अगर जावा में आप लिखते हैं तो वही 10 लाइन में, वही 10 लाइन में आप Pig Latin में लिख लेंगे, तो ये सबसे बड़ा एडवांटेज है इसका, ठीक है। फीचर्स भी है। एक्सटेंसिबिलिटी में क्या है, using the existing operator user can develop their own function to read, process and write. अब देखो इसमें जो ऑपरेटर्स पहले से दिए हुए हैं, देखो जो एग्जिस्टिंग ऑपरेटर्स हैं यानी कि Pig Latin में जो पहले से ऑपरेटर दिए हैं उसे तो आप यूज कर ही कर ही सकते हो, लेकिन आप खुद अपने आप के फंक्शन बना सकते हो, ठीक है। ये एडवांटेज इसका है, अपने आप के खुद फंक्शन बना सकते हो जिसका आप use read, process and write data करने के लिए आप यूज कर सकते हो। ठीक, handle all kinds of data. Apache Pig analyzes all kinds of data both structured as well as unstructured. देखो अब ऐसा नहीं है कि जो Pig है ना आपका स्ट्रक्चर्ड डेटा को ही हैंडल करेगा, ऐसा नहीं है। डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के डेटा को ये हैंडल करता है, स्ट्रक्चर्ड अनस्ट्रक्चर्ड ये सारे डेटा को। अब स्ट्रक्चर अनस्ट्रक्चर्ड नहीं आपको पता है, तो मैंने पहली यूनिट में बहुत अच्छे तरीके से बेसिक से मैंने उठाकर आपको कवर किया है। ठीक, I hope की चीज़ें आप पहली यूनिट्स आप देखे होंगे तो आपको सारे कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे। ठीक है, तो it store the result in H D F S. अब देखो आप ये भी ध्यान देना कि जो Pig प्रोसेसिंग वगैरह करने के बाद जो रिजल्ट आता है ना तो हमेशा एच डी एफ एस के अंदर स्टोर होता है, ये अपने दिमाग में बैठा लीजिएगा। ठीक है, अब बात करते हैं Execution Modes of Pig. ठीक है, अब इसके कुछ मोड होते हैं एग्जीक्यूशन के, चलो उसे देख लेते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं लोकल मोड, फिर उसके बाद बात करेंगे Map Reduce मोड की। तो लोकल मोड का मतलब क्या है, in this mode all the files are installed and run from your local host. Local host, local host का नाम आप लोग कभी सुने होंगे कि आ, ये तो अपना ही सिस्टम होता है यार, याद आ रहा है थोड़ा थोड़ा चीज़ें। तो देखो जब भी कभी लोकल होस्ट आए ना, तो लोकल होस्ट जब कभी भी आए ना, आप समझ लीजिएगा खुद का कंप्यूटर, जिस कंप्यूटर पर हम लोग काम कर रहे होते हैं ना वही आपका लोकल होस्ट होता है। ठीक है, एंड लोकल फाइल सिस्टम, यानी कि जो आपके कंप्यूटर पर जहाँ डेटा स्टोर हो रहा होता है वो एक तरह की फाइल सिस्टम ही होती है। ठीक है, तो आप जब भी लोकल होस्ट का नाम आए तो अपना कंप्यूटर खुद समझ के चलिएगा। ठीक है, तो यानी कि लोकल मोड में क्या होता है, जो भी फाइल्स वगैरह होती हैं जो आपकी इंस्टॉल होती हैं लोकल होस्ट पर, यानी कि आपके सिस्टम पर। ठीक है, there is no need of Hadoop and H D F S, तो यहाँ पर आपको कोई जरूरत नहीं होती हडूप एंड एच डी एफ एस यानी हडूप डिस्ट्रीब्यूटेड फाइल सिस्टम का, because आपके सिस्टम में जो भी डिवाइसेज लगी होती हैं, एस एस डी वगैरह एच डी डी लगी होती है, वो ऑटोमेटिक उसकी एक अलग ही मैकेनिज्म होती है डेटा स्टोर करने की, तो वहाँ पर मुझे नहीं लगता कि कोई और मैकेनिज्म की ज़रूरत पड़ेगी स्टोर करने के लिए। ठीक है, तो इसी लोकल होस्ट पर यहाँ पे स्टोर हो रहा है। This mode is generally use for testing purpose. अब देखो, अब ये मत आप सोचने लगना कि अरे यार अब तो मैं अपने सिस्टम पर ही सभी चीज़ें कर लूँगा तो क्या फ़ायदा है दूसरी जगह पर इतना पैसा खर्च करने का, ऐसा नहीं है। ज़रा रुको, इधर देखो, ये बेसिकली ना टेस्टिंग पर्पज़ के लिए यूज़ किया जाता है लोकल मोड। ठीक है, जब कभी टेस्टिंग की ज़रूरत पड़ती है तो वहाँ पर हम लोग इस मोड का यूज करते हैं। अब देखो Map Reduce मोड का क्या है, Map Reduce mode is where we load और process the data that existing the Hadoop file system using Apache Pig. अब देखो Map Reduce मोड का क्या कॉन्सेप्ट है, जब आपका डेटा एच डी एफ एस के अंदर, समझना एच डी एफ एस के अंदर जब आपका डेटा स्टोर है, यानी हडूप डिस्ट्रीब्यूटेड फाइल के अंदर आपका डेटा स्टोर है, तो उस डेटा पर प्रोसेसिंग करने के लिए हम Map Reduce मोड का यूज करते हैं। समझ में आया? ठीक है, यहाँ पर क्या है कि जब आप, या इसमें क्या था लोकल मोड में, जब आपका डेटा लोकल होस्ट पे सभी चीज़ें इंस्टॉल होंगी तब आपका लोकल मोड होगा। अगर आपका डेटा एच डी एफ एस में स्टोर है तो वहाँ पे हम लोग प्रोसेसिंग करने के लिए Map Reduce मोड का यूज करेंगे। ठीक, in this mode whenever we execute the Pig Latin statement to process the data, a map reduce job is invoked in the back end to perform particular operation on the data that exist in the H D F S.
अब देखो, whenever we execute the Pig Latin statement, जब कभी भी हम ना Pig Latin की एक स्टेटमेंट को एग्जीक्यूट करते हैं, ठीक है, तो क्या करता है, डेटा को प्रोसेस करने के लिए एग्जीक्यूट करते हैं। अरे यार देखो, जब Pig Latin की मदद से मान लो आपने कोई स्क्रिप्ट लिखा, तो आप स्क्रिप्ट क्यों लिखोगे, किसी डेटा के ऊपर तो लिखोगे ना कि हाँ ये डेटा हमको प्रोसेस करना है। तो Map Reduce क्या करता है, उसे बैकएंड में इन्वोक कर लेता है, ठीक है, बैकएंड में इन्वोक कर लेता है और जो चीज़ जिस चीज़ के लिए आप लिखे होते हैं ना वो स्क्रिप्ट, वो चीज़ें आपकी बैकएंड में हो रही होती हैं, ठीक है। और किस पे हो रही होती है, यानी कि जहाँ पर डेटा आपका एच डी एफ एस में स्टोर है उस पर हो रही होती है। अब फिर समझाता हूँ मैं एक चीज़, एच डी एफ एस में जो भी डेटा आपका स्टोर है, ठीक है, उस पर अगर आपको प्रोसेसिंग करनी है तो Map Reduce मोड का यूज करते हैं। और Map Reduce का मोड यूज करते तो हैं, लेकिन उसके साथ साथ हम Pig Latin को यूज करके एक स्क्रिप्ट लिखते हैं जो कि बैकएंड में आपकी चल रही होती है, जो भी ऑपरेशन आप परफॉर्म करना चाहते हैं। I hope की चीज़ें आपको समझ में आ गई होगी। तो चलो अब नेक्स्ट बात करते हैं comparison of Pig with databases. तो Pig भाई साहब का चलो हम थोड़ा कंपैरिजन भी करके देख लेते हैं कि आखिर में कैसे अच्छे हैं कैसे बुरे हैं। चलो तो कंपैरिजन में डेटाबेस से करने से पहले ध्यान दीजिएगा, डेटाबेसेस से करने से पहले मैं आपका Pig वर्सेस Map Reduce से थोड़ा कंपैरिजन बता देता हूँ, क्योंकि आप लोग यार थोड़ा कंफ्यूज हैं कि यार मैं Pig का भी नाम उसी में ले ले रहा हूँ, Map Reduce का भी नाम ले ले रहा हूँ, तो आपका थोड़ा मैं कॉन्सेप्ट क्लियर कर देता हूँ, फिर मैं अभी डेटाबेस के साथ कंपेयर करके आपको बताता हूँ, ठीक। तो Apache Pig is is a data flow language, ध्यान दीजिएगा डेटा फ्लो लैंग्वेज है। और Map Reduce जो है ना Data Processing पैराडाइम है, Data Processing पैराडाइम। और देखो Map Reduce काम क्या होता है, पैरेलल प्रोसेसिंग, ये पहली यूनिट में हम अच्छे से थोड़ा कवर किए थे उसे, ठीक। देखो सेकंड नंबर भी है high level language and Map Reduce low level and rigid. देखो हाई लेवल लैंग्वेज जैसे आज की पाइथन वाइथन लैंग्वेज जो है ना, ये सब हाई लेवल लैंग्वेज में आती हैं। तो हाई लेवल लैंग्वेज जो होती है उसे समझना बहुत ही आसान होता है और जो प्रोग्रामर होता है बहुत ही आसानी से कोड कर पाता है। लेकिन Map Reduce होती है ना, ये कोई लैंग्वेज नहीं है। Map Reduce को आप समझना मत कि कोई लैंग्वेज है ना, Map Reduce ये लो लेवल एंड रिजिड होती है, यानी कि लो लेवल की होती है, यानी कि इसमें कोड करना थोड़ी चीज़ें बहुत ही कॉम्प्लेक्स होती है, ठीक है। ये समझ के चलना, इसे लैंग्वेज मत समझ लेना Map Reduce को, ये बस एक Data Processing पैराडाइम है, ये समझ लेना। पैरेलल प्रोसेसिंग करने के लिए Map Reduce का यूज करते हैं, जो कि इसका टास्क होता है इनपुट डेटा को मैप करना, फिर उसको एज ए रिड्यूस फॉर्म में आउटपुट देना, ठीक है। अब देखो थर्ड नंबर पे इसमें क्या दिया हुआ, performing join operation in Apache Pig is pretty simple. Join operation आप लोग जानते हैं ना, अरे यार इनर ज्वाइन आउटर ज्वाइन ये सब आप लोग पढ़े होंगे, तो वही ज्वाइन ऑपरेशन परफॉर्म किए जाते हैं Pig में, जो कि काफ़ी सिंपल होता है। उसके बाद Map Reduce में क्या है, it is quite difficult in Map Reduce to perform a join operation between data set. इसमें ज्वाइन ऑपरेशन परफॉर्म करना है काफ़ी मुश्किल होता है। अभी ज्वाइन के बारे में देखो, मैं अभी इसी वीडियो में ही कवर करने वाला हूँ, ज्वाइन के बारे में बता दूंगा, इनर ज्वाइन आउटर ज्वाइन ये सारे Joins कैसे काम करते हैं, मैं काफ़ी चीज़ें आपको इसी वीडियो में कवर करने वाला हूँ, तो बहुत ही ध्यान से समझिएगा।
अब देखो any novice programmer, novice programmer का मतलब क्या होता है, नौ नौ सखी है, मतलब कि जो नए नए एकदम प्रोग्रामर होते हैं, नूब एकदम नए नए, ठीक है। अरे पबजी आप खेलते हो तो बोलते हैं ना यार तो नूब खिलाड़ी है पबजी में, मतलब मैं पबजी नहीं खेलता हूँ उतना, ठीक है, मतलब खेलता ही नहीं हूँ, मतलब कभी कभी दोस्तों दोस्तों के साथ इधर उधर, समझ रहे हो ना, तो थोड़ी बहुत तो कर लेता हूँ, करना चाहिए, सभी को करना चाहिए। तो ये देखो any novice programmer with a basic knowledge of SQL can work conveniently with Apache Pig. अब देखो जो नए प्रोग्रामर होते हैं, ध्यान दीजिएगा, जो नए प्रोग्रामर होते हैं अगर उनके पास बेसिक नॉलेज है एसक्यूएल की तो बहुत ही आसानी से अपाचे Pig के साथ काम कर सकते हैं, ठीक है। Exposure to Java is must to work with map reduce. अगर आपको Map Reduce के साथ काम करना है ना यार, जावा तो आनी ही आनी चाहिए, जावा आपका पीछा छोड़ेगा नहीं। मैप के लिए, रिड्यूस के लिए, जिसके लिए कोड लिखेंगे सबके जगह पे जावा ही जावा आनी आनी ही आनी है। तो इसकी मान चलो Map Reduce के लिए जावा आनी ही आनी चाहिए, ठीक। अब देखो Apache Pig uses multi query approach. Multi query approach देखो जहाँ कहीं आएगा तो मैंने आपको बता दिया मल्टी क्वेरी अप्रोच कॉन्सेप्ट पीछे, अगर नहीं देखा तो वीडियो को फिर पीछे करो, फिर देखो, फिर आप समझो, बिना समझे आगे मत बढ़ना, फिर चीज़ें समझ में नहीं आएंगे। तो I hope कि आपको मल्टी क्वेरी अप्रोच समझ में आ गया होगा। और thereby reducing the length of code to great extent. अब देखो रिड्यूसिंग ऑफ कोड यानी कि वही 200 लाइन का कोड आप जावा में लिखते थे तो यहाँ पे 10 लाइन का कोड हो जाता है, ठीक है। अब देखो map reduce will require almost 20 time more the number of lines to perform the same task. अब देखो Pig में अगर मान के चलो 10 लाइन का कोड है और वहीं पर Map Reduce में 20 टाइम्स ज़्यादा, यानी कि 20 टाइम्स मतलब क्या होता है, टेन इंटू टेन इंटू अगर 20 करेंगे तो कितना आएगा, 200 आएगा ना। तो वही पीछे वाली बात कही जा रही है कि Map Reduce में 20 टाइम्स ज़्यादा कोड लिखना पड़ता है, यानी कि 200 लाइन कोड इसमें लिखना पड़ेगा आपको, और इसमें जो रहेगा आपका 10 लाइन का कोड में हो जाएगा, ठीक है। मैं एक जनरल टर्म बता रहा हूँ, ऐसा मत आप कहिएगा कि यार 200 लाइन यार आप बताए थे कि उसमें 200 लाइन है तो एग्जैक्ट 10 लाइन होना चाहिए, ऐसा नहीं, जनरल टर्म होता है कि हो सकता है 11-12 लाइन भी चली जाए, ऐसा होता है, ठीक है। तो there is no need for compilation on execution every Apache Pig operator converted internally into a map reduce job. अब देखो यहाँ पे सबसे बड़ी चीज़ है कंपाइलेशन की जरूरत नहीं पड़ती है, कि ऐसा नहीं कोड लिखेंगे आप कंपाइल कंपाइलेशन की जरूरत पड़ेगी, अगर कंपाइलेशन नहीं होगा तो सबसे बड़ी चीज़ है टाइम आपको बहुत कम लगेगा, ठीक है। कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है तो कंपाइल तो करना पड़ता है, इतना तो आपको पता ही होगा, ठीक है। तो map reduce job है लॉन्ग कंपाइलेशन प्रोसेस। अब देखो Map Reduce में जो भी जॉब्स वगैरह होती है ना, वो उसको कंपाइल करना पड़ता है। तो देखो अगर कंपाइल करना पड़ेगा तो यहाँ पर टाइम ज़्यादा लगेगा, और अगर यहाँ पे कंपाइल नहीं करना है तो टाइम कम लगेगा। तो इतनी सारी चीज़ें आपको जानने के बाद आपको लग रहा होगा कि हाँ Pig में कुछ तो दम है यार, Pig अच्छी चीज़ लग रही है, तो अच्छी चीज़ लग रही है तो इसीलिए तो हम लोग पढ़ भी रहे हैं, ठीक है। तो Pig यार काफ़ी हेल्पफुल है कहीं कहीं। देखो हर किसी चीज़ के एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस होते ही होते हैं, तो Pig के भी ये डिसएडवांटेजेस हैं, ऐसा नहीं Pig बहुत ही परफेक्ट है, अगर परफेक्ट रहता तो आगे और टूल्स आए नहीं रहते हैं। तो Pig में भी कुछ डिसएडवांटेज है, लेकिन जिस काम के लिए Pig को बनाया गया ना उसके लिए यार पूरा बेस्ट है, ठीक है। तो Pig को आप यूज करिए Big Data में, ओके। तो अब बात करते हैं Pig वर्सेज एसक्यूएल की। अब देखो डेटाबेस जो एसक्यूएल होता है इसके साथ हम लोग थोड़ा इसे देखते हैं।
कि कैसे ये होता है, ठीक है। Pig Latin is a procedural language. अब देखो ये प्रोसीजरल लैंग्वेज होती है, ये डिक्लेरेटिव लैंग्वेज होती है, ठीक। अब देखो in Apache Pig schema is optional. अब इसमें स्कीमा ऑप्शनल होता है, जैसे आईडी वगैरह देते हैं, बताते हैं ना इसकी रिलेशनल इससे, मतलब बहुत सारी स्कीमा डिजाइन करते हैं। अब तो स्कीमा मैं नहीं बताऊंगा यहाँ पे। अब आप लोग D B M S, D B M S में आप लोग सब चीज़ें पढ़े चुके हो, स्कीमा क्या होता है, कैसे रिलेशन वगैरह करते हैं, सब चीज़ आप पढ़ चुके हो। और एसक्यूएल के अंदर स्कीमा मैंडेटरी होता है, बनानी ही बनानी पड़ती है एसक्यूएल के अंदर, ठीक है। अब देखो the data model in Apache Pig is nested relational. इसके अंदर नेस्टेड रिलेशनल होता है जो भी डेटा मॉडल वगैरह होते हैं, ठीक है। और इसमें जो होता है फ्लैट रिलेशनल होता है, ठीक। Apache Pig provide limited opportunity for query optimization, there is more opportunity for query opportunity in SQL. Query opportunity मतलब क्या है, क्वेरी ऑप्टिमाइजेशन का मतलब क्या है, यानी कि इसमें आपको बहुत सारी क्वेरीज मिल जाती है रन कराने के लिए, लेकिन यार Pig के अंदर उतनी आपको ऑप्टिमाइजेशन नहीं मिलती है, ठीक है। तो वही कह रहा था ना मैं, कहीं कहीं पर ये हेल्पफुल है, कहीं कहीं पर नहीं है, लेकिन Pig जिस चीज़ के लिए बनाया गया ना उस चीज़ के लिए बहुत ही बेस्ट है। अब्स्ट्रक्शन वगैरह बहुत अच्छी लेवल की प्रोवाइड करता है, और Pig Latin जो इसकी लैंग्वेज है वो काफ़ी अच्छी है, जो Pig इंजन है वो बहुत ही हेल्पफुल है। तो इन सभी चीज़ों से यार इसकी जो वैल्यू होती है बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाती है, ठीक है। तो अब बात करते हैं हम Grunt की। तो Grunt के बारे में आप लोग पहले सुने होंगे या क्लास में जब क्लासेस हो रहे होंगे तो यार क्लासेस आपकी कैसे चलती हैं आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं कि आपके कॉलेज में फिफ्थ यूनिट तक कवर कर दिया गया नहीं किया गया है, क्या क्लासेस अच्छे से चलती है नहीं चलती, मुझे बता सकते हो ना कि आपके टीचर सर कैसे पढ़ाते हैं, ठीक है, आप लोग मेरे से बता सकते हो, ठीक है। तो चलिए Grunt सेल के बारे में देख लेते हैं और समझते हैं कि एक्चुअल में होता क्या है। अब देखो Grunt shell is a shell command. अब देखो Grunt सेल को मैं बताने से पहले एक चीज़ बताता हूँ, आपने कभी पाइथन इंस्टॉल किया है अपने सिस्टम पे? अगर पाइथन इंस्टॉल किए होंगे ना तो उसके साथ आपको एक सेल मिलता है, एक सेल मिलता है, वो सेल नहीं बैटरी वाला सेल ना समझ लेना, ठीक है, बैटरी वाला सेल नहीं है। तो ये बैटरी वाला सेल नहीं है, बल्कि एक सेल मिलता है आपको, और ऐसे ओपन, जब उसे आप ओपन करेंगे तो उसमें पाइथन के जो भी कमांड्स होते हैं, ठीक है, तो उसकी कोडिंग आप वहाँ पे बहुत ही आसानी से कर सकते हो उस सेल में। खैर वो अलग सी बात है, हम लोग बहुत सारे I D E use करते हैं। I D E, तो I D E अगर आप कोडिंग करते होंगे तो पता होगा I D E क्या होता है, full form integrated development environment होता है फुल फॉर्म इसका। I D E use करते हैं, कोड एडिटर यूज करते हैं, V S code editor use करते हैं, सबलाइम, ऑटम, ये सारे चीज़ हम लोग यूज करते हैं, ठीक है, कोड एडिटर वगैरह। लेकिन एक सेल मिल, सेल जब हम पाइथन इंस्टॉल करते हैं ना तो उसके साथ हमें एक सेल भी मिल रहा होता है, तो सेल के अंदर भी हम पाइथन वगैरह के कोड रन करते हैं। ठीक इसी तरह एक Grunt सेल भी हमें मिलता है Pig Latin वगैरह को रन करने के लिए, अभी मैं बताऊंगा। तो Grunt सेल होता है जो कि एक सेल कमांड होता है, ठीक। और the Grunt shell of Apache Pig is mainly use to write Pig Latin script. अब देखो Pig Latin जो स्क्रिप्ट थी, अब कहीं तो कहीं आपको लिखना पड़ेगा ना उस स्क्रिप्ट को रन कराने के लिए। तो हम लोग क्या करते हैं, Grunt सेल, Grunt सेल याद कर लो, Grunt सेल आएगा जरूर, आता भी है एग्जाम में। तो Grunt सेल को यूज करते हैं हम Pig Latin स्क्रिप्ट को वहाँ पे लिखने के लिए, ठीक। I hope कि पहला पॉइंट आपको क्लियर हो गया होगा। सेकंड पॉइंट पे क्या है, Pig script can be executed with Grunt shell which is native shell provided by Apache Pig to execute Pig queries.
ठीक है, जो भी, अ, Pig क्वेरीज होती है वो आपका Grunt सेल में आपका जो भी चीज़ें होती है एग्जीक्यूट होती हैं, और ये एक नेटिव सेल होता है जो कि अपाचे Pig के थ्रू प्रोवाइड किया जाता है। ऐसा नहीं है कि कोई और रिकमेंड कर दे, नहीं, अपाचे Pig के थ्रू ही इस सेल को प्रोवाइड किया गया है कि हाँ Grunt को इंस्टॉल करो और अपाचे जो स्क्रिप्ट है, अपाचे Pig Latin जो स्क्रिप्ट है ना, उसे रन करो वहाँ पे। ठीक, it does not provide a number of commands found in standard Unix shell. अब देखो ये बहुत सारे कमांड्स भी नहीं प्रोवाइड करता है। अब ये ना समझना कि Grunt सेल में बहुत सारे कमांड्स आपको मिल जाएंगे जहाँ से आप बहुत अच्छे तरीके से यूज करेंगे, नहीं, बहुत सारे कमांड्स इसमें नहीं होते, लेकिन जो कमांड होते हैं जिस चीज़ के लिए होते हैं वो वेल इनफ होते हैं। ठीक है, तो ऐसा नहीं है कि आपको कुछ एक्स्ट्रा ज़रूरत भी पड़ेगी उतनी ज़्यादा, मुझे नहीं लगता। ठीक है, तो बल्कि यूनिक्स सेल वगैरह जो होते हैं उसमें बहुत सारे कमांड्स होते हैं। ठीक है, तो उस सब में थोड़ी हेल्पफुल चीज़ें होती हैं ना, कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें करनी होती है, तो हमें बहुत सारे कमांड्स होते हैं यूनिक्स सेल में, लेकिन Grunt सेल में कुछ स्पेसिफिक कमांड ही होते हैं, बहुत सारे कमांड्स नहीं होते हैं। ठीक, you can get a list of command using the help command. अगर आपको लिस्ट चाहिए कि कितने कितने कमांड इसमें हैं तो आप सिंपली हेल्प कमांड को टाइप करके बहुत ही आसानी से सारे लिस्ट्स को देख सकते हैं कौन कौन से कमांड होते हैं। अब देखो जब Grunt सेल से आप बाहर जाना चाहते हैं सिंपली टाइप करो क्विट या फिर कंट्रोल डी प्रेस करो, बाहर आ जाओ। ठीक, अब देखो we can invoke shell commands using S H and F S. तो सिंपली Grunt में, अब देखो यार मैं एक चीज़ बताता हूँ, जब पाइथन आप सेल में जाते होंगे ना तो यहाँ Grunt जो लिखा है ना, ये Grunt जो लिखा है यहाँ पे पाइथन लिखना के लिए मतलब पाइथन दिख रहा होगा आपको। अगर आपको नहीं पता है तो आज जाओ खुद ही पाइथन ओपन करो, अभी लैपटॉप में जाना, सेल को ओपन करना और देखना यहाँ पे पाइथन लिखा रहेगा। ठीक है, तो यहाँ पे पाइथन लिखा रहता है, तो ये Grunt सेल है तो इसलिए Grunt लिखा हुआ है। तो अब इस Grunt के अंदर आपका S H L S command को आप रन कराएंगे जब, तो वो आपका इन्वोक हो जाता है। ठीक है, चीज़ें हो जाती हैं। ठीक, I hope ये सभी चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। ओके, तो अब बात करते हैं Pig Latin की। अभी मैं काफ़ी देर से Pig Latin Pig Latin कर रहा हूँ, तो आप लोग सोच रहे होंगे यार यार Pig Latin के भी बारे में थोड़ा सा बता दो, क्या होती है स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज, आखिर में 200 लाइन 10 लाइन में कैसे हो जाता है, थोड़ा समझते हैं। अब देखो Pig Latin is a data flow language, मैंने अभी पीछे बताया, used by Apache Pig to analyse the data in Hadoop. Hadoop में जो भी डेटा होता है उसे एनालाइज करने के लिए हम Pig Latin लैंग्वेज को यूज करते हैं। इतना जरूर याद कर लो, हेडिंग में लिख देना, जब भी एग्जाम्स में या कहीं भी पूछा जाए, कोई भी आपसे पूछे तो बस इतना बता देना, Pig Latin एक तरह की स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज होती है जिसका यूज़ हम लोग हडूप में जो डेटा होता है उसे एनालाइज करने के लिए हम लोग करते हैं। इतना आपको क्लियर हो गया होगा। ठीक, It is a textual uh, language that abstract the programming from the Java Map Reduce idioms into a notation. वही देखो एब्स्ट्रैक्शन कॉन्सेप्ट है, मैं फिर नहीं बताऊंगा उसे। ठीक है, अब देखो Pig Latin स्टेटमेंट देखो, the Pig Latin statement are used to process the data. ठीक है, जो स्टेटमेंट जो हम लोग लिखते हैं ना, स्टेटमेंट हम लोग खुद लिखते हैं, ये ध्यान देना, उसका यूज करते हैं डेटा को प्रोसेस करने के लिए। It is an operator that accept the relation as an input and generates another relation as an output. ठीक, अब देखो पहले नंबर पर देखो, it can span multiple line.
अब देखो एक लाइन में ऐसे ऐसे जा रहा है, कोड लिख रहे हैं, स्पैन हो जाता है, सेकेंड लाइन में भी स्पैन होता है, ऐसा नहीं बस एक ही लाइन में रहेगा, मल्टीपल लाइन में स्पैन हो सकता है, ठीक, फैल सकता है यार, ऐसे समझो फैल सकता है, स्पैन मतलब फैलना, ठीक है, विस्तार। देखो each statement must end with a semicolon, जो भी स्टेटमेंट हम लिखते हैं वो सेमी कॉलन के थ्रू एंड होता है, सेमी कॉलन के थ्रू उसे एंड करना ही आपको होगा, ठीक। It may include expression and schemas, ठीक, ये एक्सप्रेशन स्कीमाज को भी इंक्लूड कर सकता है। By default these statements are process during multi query execution. By default जितने भी स्टेटमेंट होती है ना, ये मल्टी क्वेरी एग्जीक्यूशन को अप्रोच अप्रोच को यूज करती हैं। अब देखो मल्टी क्वेरी एग्जीक्यूशन मतलब क्या है कि एक टाइम पे एक क्वेरी नहीं लिखेंगे, मल्टीपल क्वेरी लिखेंगे। और जैसा कि मैंने सेमी कॉलन से सेपरेट करने को बताया ना, यानी जो भी क्वेरी लिखेंगे आप मल्टीपल क्वेरी अगर लिखते हैं, एक क्वेरी लिखें, इसके बाद सेमी कॉलन, फिर एक क्वेरी लिखे, फिर सेमी कॉलन, फिर एक क्वेरी लिखे, फिर सेमी कॉलन, फिर एक क्वेरी लिखे, फिर सेमी कॉलन, ठीक है। I hope कि आपको चीज़ समझ में आ रही होंगी और आप चेहरे पे स्माइल भी कर रहे होंगे, ठीक। तो चलो I hope कि Pig Latin आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है, ओके। तो अब बढ़ते हैं आगे, हम देखते हैं Pig एग्जाम्पल एक कि Pig Latin स्क्रिप्ट को कैसे यूज करके हम डेटा को एनालाइज करते हैं। तो मैंने एक एग्जाम्पल लिया है, using Pig find the most occurred start letter. Most occurred start letter आपको फाइंड करना है। तो इसमें बहुत सारे केस होते हैं, ऐसा ही केस मैंने यहाँ पे बस लिया है कि आपको समझाने के लिए। यहाँ पर देखो मैं आपको Pig Latin की पूरी चीज़ें तो नहीं समझा सकता एक वीडियो में, क्योंकि ये वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी और थोड़ा सिलेबस से भी हट जाएगा, हम आउट ऑफ टॉपिक चले जाएंगे। तो इसीलिए मैंने बस आपको समझाने के लिए लिया है। मैं ये समझाता भी नहीं, लेकिन मैं इसलिए बस सोच लिया कि हाँ आपको थोड़ी समझ में आ जाए कि Pig Latin हाँ ऐसे काम करती है, ठीक है। तो मैंने बस एक केस लिया, अभी आपको समझ में आ जाएगा, ठीक। तो पहले केस में मैंने क्या किया है, load the data into bag named lines. अब देखो ये जो लाइंस लिखा है ना, ये देखो एक तरह से इसे बैग समझ सकते हैं, ये एक बैग है, लाइंस नाम का है, ठीक। The entire line is stuck to element line of type character array. जो भी कैरेक्टर एरे होगा ना वो इसके अंदर आएगा। वो कैसे आएगा, सबसे पहले हम लोड लिखेंगे, ठीक है। लोड क्यों लिखेंगे, यानी कि हमें जो भी चीज़ें हैं ना, ये कैर एरे के अंदर जो भी डेटा आएगा ना आपका यहाँ से डेटा डॉट टी एक्स टी से, उसे हम लोड करेंगे लाइंस के अंदर। तो लोड लिखेंगे और इसका लोकेशन देंगे कि कहाँ पर आपका डेटा है, जैसे यूज़र, फिर डेस्कटॉप पर, फिर डेटा डॉट टी एक्स टी के नाम से आपकी एक फाइल बनी हुई है, ठीक है। वहाँ से आपको डेटा को उठाना है और उसके बाद एज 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 जैसे कि लाइन जो रहेगी कैर एरे, कैर एरे के फॉर्मेट में। अब देखो यार कैर एरे कैसे होता है, आप लोग इंटीजर स्ट्रिंग पढ़े होंगे। अब 1 2 3 4 5 के फॉर्मेट रहता है क्या, सब इंटीजर होते हैं, इंट होते हैं। फिर देखो स्ट्रिंग के फॉर्मेट में क्या होता है, अगर आपका मान लो मोहन लिखा हुआ है, मान लो मोहन नाम लिखा हुआ है ऐसे, तो ये आपका स्ट्रिंग हो जाता है। कैरेक्टर के अंदर यम, फिर ये रहेगा, फिर ये कॉमा, फिर ओ रहेगा, फिर ऐसे करके आपका कैरेक्टर, फिर एच ओ एन, ऐसे एच ए एन आएगा मोहन पूरा। तो ये अलग अलग एक एक कैरेक्टर होता है, ठीक है। तो ऐसे ही कैरेक्टर के फॉर्म में वो आपका जाके लाइंस में स्टोर होगा, ठीक है। तो ऐसे ही करते करते स्टेप जाएंगे एंड द लास्ट में आपको मोस्ट अकर्ड स्टार्ट लेटर आपको मिल जाएगा। 6-7 केसेस यहाँ पे होते हैं, उसके बाद आपको वो चीज़ें मिल जाएंगे, ठीक है। I hope कि थोड़ी बहुत आपको आइडिया लग गया। मुझे पता है कि चीज़ें आपको नहीं पूरी समझ में आएंगी, लेकिन बेसिकली आपको थोड़ा सा तो आइडिया लग गया होगा कि हाँ यार Grunt में कैसे लाइन सब कैसे कोड लिखते हैं और कैसे डेटा को स्टोर करते हैं, ये सब चीज़ें आपको आ गई होंगी समझ में। तो ये देखो स्माइल कर रहा है, आप भी स्माइल करो और आगे बढ़ो, ठीक। ये देखो यूजर डिफाइंड फंक्शन, ये शॉर्ट में यूडीएफ बोलते हैं। आपकी क्लासेस चली होंगी तो सर आपको ज़रूर बताए होंगे, जो भी सर आपको पढ़ाए होंगे तो आपको यूडीएफ शॉर्ट फॉर्म आपको ज़रूर सुने होंगे वहाँ पे, ठीक है। तो यूज़र डिफाइंड फंक्शन चलो समझते हैं। बेसिकली बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक्स ये, बहुत ही ध्यान से आप समझिएगा। तो हम बात करते हैं यूजर डिफाइंड फंक्शन की। तो यूजर डिफाइंड फंक्शन बेसिकली क्या होता है, मैं थोड़ा अपनी लैंग्वेज में आपको बता देता हूँ। अगर आप सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में कोड करते होंगे तो प्रिंटफ देखे होंगे। तो ये जो प्रिंटफ होता है ना, ये पहले से डिफाइंड फंक्शन होता है, ये यूज़र नहीं डिफाइन कर रहा होता है। यानी कि कोई भी स्टेटमेंट प्रिंट कराने के लिए जो भी चीज़ आप प्रिंट कराना चाहते हैं तो बस आपके डबल इन्वर्टेड कामा के अंदर आप लिख देते हैं और वो आपका प्रिंट हो जाता है, ठीक है। तो सेम ऐसे ही अगर आप खुद का एक फंक्शन बनाते हैं, जैसे कि इवन ऑड चेक करने के लिए आप कोई फंक्शन बनाते हैं, तो वो क्या होता है, आपका यूजर डिफाइंड फंक्शन होता है, वो यूजर खुद बना रहा होता है, ना कि पहले से बना बनाया होता है, ठीक है। I hope की चीज़ें आप समझ रहे होंगे। अब देखो अपाचे Pig जो होता है ये हमें प्रोवाइड करता है एक एक्सटेंसिव सपोर्ट जो कि यूजर डिफाइंड फंक्शन के लिए होता है, ठीक। यूजिंग this UDF, यानी कि using this user defined function we can define our own function and use them. अब देखो वही मैंने मैंने बताया ना कि कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज हम खुद का अपना एक यूजर डिफाइंड फंक्शन बना सकते हैं, तो वही हम लोग एक फंक्शन बनाते हैं अपने अकॉर्डिंग जो काम हम लोग करवाना चाहते हैं, ठीक है। अब देखो द यूडीएफ, जब भी मैं यूडीएफ का नाम लूँ तो आप समझ जाइएगा कि मैं यूजर डिफाइंड फंक्शन का नाम ले रहा हूँ, ठीक है। तो UDF support is provided in six programming language. User defined जो फंक्शन होता है ना सिक्स प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में सपोर्टेड होता है, जैसे कि namely Java, Python, JavaScript, Ruby, Groovy. तो इतनी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में ये सपोर्टेड होता है, ठीक। अब देखो complete support is provided in Java and limited support is providing provided in all the remaining language. अब देखो जो सपोर्ट होता है, ध्यान दीजिएगा, अपाचे Pig की यहाँ पे बात की जा रही है। वैसे तो यूजर डिफाइंड फंक्शन बहुत सारी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज बनती है, लेकिन यहाँ पर हम अपाचे Pig के अंदर बात कर रहे हैं, ध्यान दीजिएगा यहाँ पे। तो देखो complete support in provided in Java, Java में आपको कंप्लीट सपोर्ट मिलता है यूडीएफ का, अपाचे Pig के थ्रू मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो यूजर डिफाइंड फंक्शन का जो आपको कंप्लीट सपोर्ट मिलता है वो जावा मिलता है। जावा में क्यों मिलता है? क्योंकि यह जो हडूप वगैरह है, एच डी एफ एस, जितनी भी Map Reduce वगैरह होती है, हर कहीं पर भी आपके मतलब हर जगह पर आपको जावा की ही यूज़ मिलती है। जावा में ये सभी चीज़ें लिखी गई हैं, इन सभी चीज़ों को जावा में बनाया गया है, इसलिए जो सपोर्ट होता है ना ये बहुत ही ज़्यादा मिलता है जावा में यूज़र डिफाइंड फंक्शन का। और बाकी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में भी मिलता है सपोर्ट, लेकिन उतना ज़्यादा नहीं मिलता है, ठीक है। तो using Java you can write UDF involving all parts of processing like data load, store, column transformation, aggregation. जैसे कि कुछ प्रोसेसिंग आप चाहते हैं डेटा पे करवाना, तो जैसे लोड, स्टोर, कॉलम ट्रांसफॉर्मेशन, इन सभी चीज़ों के लिए आप खुद का यूजर डिफाइंड फंक्शन आप बना सकते हैं, ठीक। Apache Pig has been written in Java.
अपाचे Pig जो टूल्स बनाया गया है ना, इसे जावा में लिखा गया है, ठीक है। जावा में कोड करके अपाचे Pig को बनाया गया है। तो UDF written using Java work efficiently compare to other language. और यही रीज़न है ना कि इसे जावा में कोड करके बनाया गया है, तो यही रीज़न है कि जावा में ये बहुत अच्छे तरीके से, इफिशियंट तरीके से काम करता है, ठीक। होता है ना यार कि जिस एरिया के हम होते हैं उस एरिया में हम लोग शेर रहते हैं, <laughs> और बाकी दूसरे एरिया में जाने पर थोड़ा तो वो होता है ना कि होता है ना, आप समझ रहे होंगे मैं क्या कहना चाहता हूँ कि आप जब नए एरिया में जाता है इंसान तो थोड़ा साई फील करता है, चीज़ें करता है। आप अपने एरिया में रहता है, आओ छू कर दिखाओ, अभी मैं तुमको बताता हूँ, एक बार छू तो दो, उसके बाद तुम चेंज होकर जाओगे इधर से। तो काफ़ी चीज़ें होती हैं, मैं थोड़ा फ़नी के लिए यूज कर लेता हूँ यार ये सब चीज़ें कि आप बोर ना फील करें, ठीक। तो जस्ट सिंपल से स्माइल करो, I hope कि आप स्माइल भी कर भी रहे होंगे मेरी इन सब बातों से, ठीक है। तो चलो नेक्स्ट टॉपिक पर आते हैं और यही समझते हैं कि types of UDFs in Java, कि कुछ टाइप्स भी होते हैं यूडीएफ, उसे समझ लेते हैं। तो सबसे पहले होता है फिल्टर फंक्शन। फिल्टर फंक्शन का काम क्या होता है? The filter function are used as a condition in filter statement. Filter मतलब आप समझते होंगे, पानी फिल्टर जो होता है ना, तो समझते हो ना, फिल्टर, पानी फिल्टर में क्या होता है कि कुछ कुछ मॉलिक्यूल्स होते हैं उन्हें अलग कर देता है ये, ठीक है, फिल्टरिंग करता है ना। सेम ऐसे ही बहुत सारे आपको डेटा होंगे, तो डेटा में अगर कुछ चीज़ें आपको, बहुत वैरायटी ऑफ डेटा होती है ना, तो उसमें से कुछ स्पेसिफिक चीज़ें आपको निकालनी होती है, तो वहाँ से फिल्टर करेंगे, तो यहाँ पे कुछ स्टेटमेंट लिखेंगे उन सभी चीज़ों को फिल्टर करने के लिए, ठीक। This function accept a pig value as input and return a boolean value, ठीक है। तो ये क्या करता है, Pig वैल्यू को इनपुट लेता है और बुलियन वैल्यू को रिटर्न करता है। बुलियन का आप मतलब समझ रहे होंगे दो ही टाइप्स की वैल्यू होती है, या तो ट्रू होगी या तो फॉल्स होगी, इसके सिवा इसकी ज़िंदगी में कुछ नहीं है। बुलियन की ज़िंदगी में ना एक ट्रू है और एक फॉल्स है, इसके सिवा और कुछ वैल्यू नहीं देता है, इतना मान के चलिएगा, ठीक है। अब देखो इवेल फंक्शन क्या होता है। अब देखो ये जो होता है ना, small step up from writing a filter function, ठीक है, ये राइट फिल्टर फंक्शन से एक स्मॉल स्टेप अप होता है, ठीक है। अब देखो eval function are used in for each generate statement. For each generate statement में uh, ये देखो फॉर ईच जनरेट स्टेटमेंट में हम लोग इवेल फंक्शन का यूज करते हैं, ठीक है। और देखो these function accept a pig value, ये भी pig value as a input लेता है और रिटर्न करता है Pig रिजल्ट, ठीक। अब देखो अल्जेब्रिक फंक्शन में क्या है कि these functions are use to perform full map reduce operation on an inner bag. Inner bag में इनर बैग पर जो भी ऑपरेशंस होते हैं Map Reduce के, वो सभी चीज़ें यहाँ पे परफॉर्म किए जाते हैं, ठीक। अब चलो बात करते हैं Data Processing operators. कुछ Data Processing operators हैं, उन्हें बहुत ही ध्यान से आप समझिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से एंड the knowledge base के लिए भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब Data Processing operators की अगर बात करें तो यहाँ पर देखो Apache Pig operators is high level procedure language. जो अपाचे Pig होता है ना ऑपरेटर्स, ये हाई लेवल प्रोसीजर लैंग्वेज होती है, ठीक। For querying large data set, large data set को क्वेरी करने के लिए हम लोग यूज करते हैं इसको, और किसका यूज करते हैं, Hadoop and map reduce platform का यूज करते हैं लार्ज डेटा सेट से क्वेरी करने के लिए, ठीक।
और Pig Latin statement is an operator that takes as a relation as input and produces another relation as output. तो ये जो Pig Latin स्टेटमेंट होता है ना, ये एक एज ए इनपुट आपका रिलेशन लेता है और फिर क्या करता है कि आपको एज ए आउटपुट में एक रिलेशन आउटपुट में देता है, ठीक है। अब देखो रिलेशनल ऑपरेटर्स क्या होता है। Relational operators are the main tools Pig Latin. ये मेन टूल Pig Latin का एक मेन टूल होता है जो कि provides to operate on the data, ठीक। It allow you to transform the data by sorting, grouping, joining, projecting and filtering. ये देखो यहाँ से sorting, grouping, joining and projecting and filtering, ये सभी चीज़ें आपको ट्रांसफॉर्म के लिए प्रोवाइड करता है, अलाउ करता है, ठीक है। This section covers the basic relational operators. जो बेसिक रिलेशनल ऑपरेटर्स होते हैं ये सारी चीज़ें यहाँ पे कवर कर देता है। अब देखो लोड के ऑपरेटर्स क्या होता है। Load operator use to load data from the file system on H D F S storage into Pig relation. Load आपको मैंने बताया था ना पीछे वाले में, याद करो एक बैग था लाइंस नाम का जिसमें हम कैर एरे स्टोर करा रहे थे, तो हमने वहाँ पे लोड लिखा था। तो यहीं पे देखो load use to data from the file system, file system यानी कि अपने सिस्टम से या फिर H D F S storage से लेकर हम लोग स्टोर कराने के लिए करते हैं इनटू Pig रिलेशन में, ठीक। तो हम बात करते हैं फॉर ईच की। तो फॉर ईच में क्या है, this operator generate data transformation based on column of data, ठीक। It use to add और remove fields from a relation. अब देखो एक रिलेशन से आप अगर कोई आप फील्ड ऐड करना चाहते हैं या रिमूव करना चाहते हैं तो वहाँ पे भी फॉर ईच का यूज हम लोग करते हैं, ठीक। अब इसके बाद देखते हैं फिल्टर। फिल्टर का काम क्या होता है, this operator selects tuples from a relation based on a condition. तो देखो ये होता है कुछ टपल्स को सेलेक्ट करता है कुछ कंडीशन पर। अब जैसे मान लो एक एक रिलेशन है जहाँ पर कुछ एम्प्लॉय काम कर रहे हैं और हमें वहाँ पे सेलेक्ट करना है कि जिसकी सैलरी तीस तीस हज़ार से तीस हज़ार से अगर ग्रेटर देन हो तो उतने उतने एम्प्लॉय का नाम मुझे निकाल के दे दो, फिल्टर कर दो वहाँ से। तो यहाँ पे फिल्टर को यूज करके हम ऐसा डिटेल वहाँ पे फिल्टर आउट कर सकते हैं, ठीक। I hope की चीज़ आप समझ रहे होंगे। ज्वाइन ऑपरेशन क्या होता है, ज्वाइन में देखो मैं अभी आगे बताऊंगा, inner join, outer join, left outer join ऐसे होता है ना, तो ये सब Joins ऑपरेशन होते हैं जो कि डेटा निकालने के लिए हम लोग करते हैं। तो ये सभी चीज़ें हम लोग वहाँ पे अभी सीखने वाले हैं आगे, तो वहाँ पे ज्वाइन आपका कवर हो जाएगा। स्टोर का काम क्या होता है, store use to save result to the file system. जो भी हम अब देखो कहीं रिजल्ट तो आएगा, मान लो कोई ऑपरेशन परफॉर्म कर रहे हैं तो वहाँ से कुछ रिजल्ट तो आएगा, तो उसे फाइल सिस्टम में स्टोर करने के लिए हम इसका यूज करते हैं, ठीक। अब देखो स्प्लिट का यूज क्यों करते हैं, split operators use to partition the content of a relation into two or more relation based on some expression. कुछ एक्सप्रेशन देते हैं, ठीक है, कुछ कंडीशंस वगैरह हम लोग देते हैं, तो उस बेस पे जो हम लोग का एक रिलेशन होता है तो कई पार्ट में आपका वो स्प्लिट हो जाता है कुछ कंडीशन के बेस पे। अब जैसे कुछ कंडीशन दे दे कि इसमें बहुत सारे एम्प्लॉय हैं जिसकी तीस हज़ार से ज़्यादा सैलरी हो इसमें आ जाए, जिसकी तीस हज़ार से कम हो इसमें आ जाए, ठीक है, जो दूसरे जो मान चलो जिसकी पाँच हज़ार रुपये हो इसमें आ जाए, ठीक है, जो लाखों में कमा रहा है वो दूसरे में चले जाता है। इसी स्प्लिट बेस पे हम कुछ एक्सप्रेशन दे के स्टेटमेंट दे के हम लोग कवर कर देते हैं। मैंने यहाँ पे एक जनरल एग्जांपल आपको दिया कि स्प्लिट वगैरह का थोड़ा काम कैसे करता है, ठीक है।
तो अब हम बात करते हैं Hive की। Hive देखो अभी तक हमने कवर कर लिया Pig की जितनी भी चीज़ें थी हम लोगों ने कवर कर लिया है। अब हम बात करने जा रहे हैं Hive की। तो ये देखो Hive का ये लोगो है, ऐसा कहीं आपको देखने के लिए मिले तो आप समझिएगा कि Hive दिखाया जा रहा है, ठीक है। Hive क्या ये मधुमक्खी है ना? <laughs> आपको कभी मधुमक्खी मारी है कि नहीं मारी है, मुझे ये कमेंट करके बताना कि <laughs> कैसा फील होता है यार कि मतलब जब कभी मधुमक्खियाँ दौड़ाने लगती हैं तो यार मतलब भागते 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 हालत ख़राब हो जाती है। तो कभी आपने भागा कि नहीं भागा यार मुझे बताना ज़रूर। आप मुझे पर्सनली कमेंट करके भी बता सकते हो, मुझे मेल करके भी बता सकते हो, कुछ जो भी चीज़ें हों। तो ठीक है, तो चलो समझते हैं Hive को, ठीक है। तो अभी इसको समझने से पहले यार सबसे पहले इस चैनल के बारे में बात कर लेते हैं। तो अगर आप नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब नहीं किए तो यार सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं बहुत सारी नए नए वीडियो डालने वाला हूँ, तो उसकी नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाया करेगी। मैं यूट्यूब एनालिटिक्स में देखता हूँ कि बहुत सारे लोग यार वीडियो तो देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते हैं। एटलीस्ट यार मैं आपके इतना तो कर रहा हूँ, तो आप लोग मेरे लिए इतना तो कर ही सकते हो यार। चैनल को सब्सक्राइब कर लो और वीडियो को एक लाइक तो यार ज़रूर कर दो। इस वीडियो का लाइक टारगेट मैं रख रहा हूँ यार 300 लाइक्स का टारगेट मैं रख रहा हूँ, तो I hope कि आप लोग पूरे कर देंगे, ठीक है। तो इस वीडियो को लाइक करो, कमेंट करके बस इतना कमेंट कर दो कि हाँ आपने 5 मिनट्स की वीडियो बनाई और बहुत ही हेल्पफुल रही, बस इतना मुझे कमेंट कर दो कि वीडियो हेल्पफुल रही पूरे 5 यूनिट जो मैंने बनाए, ठीक है, ओके। तो अब बात करते हैं हम Hive के आर्किटेक्चर एंड इंस्टॉलेशन को। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट, इसे बहुत ही ध्यान से आप लोग समझिएगा। तो चलो बात करते हैं Hive की। Hive is a data warehouse infrastructure tools to process structured data in Hadoop. अब देखो Hive जो है डेटा वेयर हाउस है। अब वेयर हाउस का मतलब क्या होता है? वेयर हाउस का मतलब क्या होता है? जहाँ पे वैरायटी ऑफ डेटा जो होती है ना वो आके आके आपकी स्टोर हो रही होती है। अब देखो मैं बताता हूँ, एक अमेजन का आप लोग एग्जांपल, अमेजन जो एक कंपनी है जहाँ से हम लोग शॉपिंग वगैरह करते हैं, इसके बहुत सारे कस्टमर्स हैं, बहुत सारे कस्टमर हैं। तो जो बहुत सारे कस्टमर्स हैं डेटा को ऑर्डर करते हैं, सामान को, अपनी इन्फॉर्मेशन फिल करते हैं, तो डिफरेंट डिफरेंट कस्टमर का डेटा आ रहा होता है, तो वो डेटा कहीं तो जाकर स्टोर हो रहा होगा। अब देखो ये जो बड़ी बड़ी कंपनियाँ होती हैं ना, हमारे डेटा को कलेक्ट करती हैं और उस पर एनालिटिक्स वगैरह, एनालिसिस वगैरह करती हैं, और फिर हम ही को एड्स वगैरह या हमको प्रोडक्ट वगैरह जो हमारे इंटरेस्ट के दिख रहे होते हैं ना, ये सभी चीज़ें यहीं से आ रही होती हैं एनालिटिक्स वगैरह करने के बाद, ठीक है, और कहीं से नहीं आ रहा होता है। बीइंग कंप्यूटर साइंस स्टूडेंट आपको सभी चीज़ें पता होनी चाहिए। तो यानी कि जो डेटा वगैरह कस्टमर का जो हम लोग फिल करते हैं ना, अपनी सभी चीज़ें अपने यार देखो शिपिंग एड्रेस, इंटरेस्ट, जो चीज़ें सर्च कर रहे होते हैं, जो सर्च कर रहे होते हैं वो भी कहीं ना कहीं स्टोर होता है, तो वो सभी चीज़ जाके कहीं ना कहीं स्टोर हो रही थी, वही आपका होता है डेटा वेयर हाउस। ये समझ लेना, डेटा वेयर हाउस होता है, ठीक। अब देखो तो Hive is a data warehouse infrastructure tool to process structure data in Hadoop. Structure data मैंने आपको पीछे बता रखा है कि स्ट्रक्चर डेटा क्या होता है। जो हडूप में स्ट्रक्चर डेटा होता है उसी को प्रोसेस करने के लिए ये एक data warehouse infrastructure tool होता है, ठीक। It reside on top of Hadoop to summarize big data and makes querying analyzing easy. तो जो भी क्वेरिंग वगैरह करते हैं और एनालाइजिंग करते हैं, ये हमें बहुत ही आसान कर देता है हमारे लिए वो सभी चीज़ों को करना, ठीक। Initially Hive was developed by Facebook, starting में फेसबुक के थ्रू इसे डेवलप किया गया था, बाद में अपाचे अपाचे सॉफ्टवेयर फाउंडेशन ने इसे ले लिया, मतलब इसे एक्वायर कर लिया, ठीक है, और इसे फर्दर जाके इसे ओपन सोर्स एज इसे डेवलप किया और ओपन सोर्स इसे कर दिया। और ओपन सोर्स तो आपको पता ही होगा, ओपन सोर्स जब चीज़ें हो जाती हैं तो उसका सोर्स हम लोग कोड देख सकते हैं और ऊपर से हमें उसकी चीज़ों के पैसे देने नहीं पड़ते हैं। और जब इसने ओपन सोर्स कर दिया ना, तो इसका नाम इसने अपाचे Hive रख दिया, ठीक है। तो ये जो होता है ना अपाचे जो Hive है ना, ये डिफरेंट डिफरेंट कंपनीज के साथ यूज भी किया जाता है। और फॉर एग्जांपल के लिए आप समझ सकते हैं अमेजन इसे यूज करता है, ठीक है, और इलास्टिक Map Reduce, ठीक। उसके बाद देखो Hive support data definition language D D L. D D L आप लोग सुने होंगे, एसक्यूएल में डेटा डेफिनेशन लैंग्वेज, DML सुने होंगे, data manipulation language, UDF user defined function, ये ना सुने होंगे एटलीस्ट आप डीडीएल एंड डीएमएल तो सुने ही होंगे एसक्यूएल में। तो मुझे नहीं लगता यार कि फिर मुझे बताने की यहाँ पे ज़रूरत पड़ेगी, आप लोग पढ़े होंगे तो I hope कि आपको चीज़ें पता होंगी, ठीक है। तो अब फीचर्स की बात कर लेते हैं कि Hive के फीचर्स क्या क्या हैं। तो it store schema in a database and process data into H D F S, ठीक है। ये डेटाबेसेस जो भी होता है ना उसमें स्कीमा को स्टोर करता है और जो डेटा एच डी एफ एस में होता है उसे प्रोसेस करता है, ठीक। अब देखो it is design for OLAP, जो कि इसका फुल फॉर्म होता है ऑनलाइन एनालिटिकल प्रोसेसिंग। और ये एक तरह की एक टेक्नोलॉजी है जो कि क्या करता है कि जो बड़े-बड़े बिजनेसेस होते हैं, जो देखो बड़े-बड़े बिजनेसेस जो होते हैं, अमेजन को ले लो, तो जो बड़े-बड़े बिजनेसेस होते हैं इनके जो लार्ज डेटा सेट होते हैं, देखो बहुत सारा डेटा सेट होता है, तो इन्हें ये ऑर्गेनाइज करते हैं, ठीक है, ये इसे ऑर्गेनाइज करते हैं और इस डेटा सेट पर कॉम्प्लेक्स एनालिसिस वगैरह परफॉर्म करने का सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं। ये देखो बहुत ध्यान समझिएगा, ओलैप कहीं पूछा भी जा सकता है आपसे ओलैप, ठीक है। तो ऐसा मत समझ चलिए कि बस आपको एग्जाम में लिखना है, आप इसको समझ लीजिए। इसका फुल फॉर्म होता है ऑनलाइन, ऑनलाइन एनालिटिकल प्रोसेसिंग होता है, जो कि क्या करता है, जो बड़ी-बड़ी कंपनियां होती हैं, जो बड़े-बड़े बिजनेसेस होते हैं, उनके डेटा को ये ऑर्गेनाइज करता है, ठीक। और क्या करता है, ऑर्गेनाइज जो डेटा ये करके रखा रहता है तो उस पर कॉम्प्लेक्स एनालिसिस वगैरह परफॉर्म करने का सपोर्ट भी प्रोवाइड करता है, ठीक। I hope कि आपको ओलैप समझ में आ गया होगा। थर्ड नंबर पर बात करते हैं, it provides SQL type language for querying called HiveQL और एचक्यूएल। तो ये एसक्यूएल जैसी ही लैंग्वेज, ठीक है, ये हमें प्रोवाइड करता है, जैसे कि हम कहते हैं HiveQL एंड एचक्यूएल, जो कि हेल्प करती है जो भी हम क्वेरी वगैरह करते हैं उसके लिए इसको यूज किया जाता है, ठीक। फोर्थ नंबर पर क्या है, it is familiar, fast, scalable and extensible, ठीक। तो उसके बाद देखते हैं लिमिटेशंस कुछ Hive के हैं, उसे थोड़ा देख लेते हैं। मैं हमेशा कहता हूँ कुछ चीज़ों के एडवांटेज एंड डिसएडवांटेज होते ही हैं, तो कुछ इसके लिमिटेशंस है उसे समझ लेते हैं। Hive is not capable of handling real time data. अब देखो ये रियल टाइम डेटा के साथ यार कैपेबल नहीं है। रियल टाइम डेटा क्या होता है कि जैसे कि मान के चलो कि ये प्रोडक्ट है, अब कस्टमर यहाँ पे ऑर्डर करना है, कस्टमर को ऑर्डर करना है कोई सामान, तो सबसे पहले क्या करेगा, वो उस वेबसाइट पर जाएगा, यहाँ पर जाएगा, अकाउंट बनाएगा, अकाउंट बनाने के बाद फिर प्रोडक्ट पर जाएगा, ठीक है, प्रोडक्ट पर जाएगा, फिर प्रोडक्ट को ऑर्डर कर देगा। तो ये सब चीज़ें रियल टाइम पे हो रही हैं। ये जो डेटाबेस है ना, यहाँ रियल टाइम से डेटा फेच होकर यहाँ पे आ रहा है। जैसे ही डेटा अकाउंट बना रहा है तो इसका रियल टाइम पे यहाँ पे जाके डेटा स्टोर हो रहा है, यानी कि इस मेल आईडी है इसकी, ये इसका नाम है, सभी चीज़ें रियल टाइम पे जा रही हैं। तो यानी कि जो डेटा रियल टाइम पे आ रहा है ना, नाम, मेल आईडी वगैरह, तो ये इन सभी डेटा को हैंडल नहीं कर पाता है अच्छे से, इतना कैपेबल नहीं होता है, ठीक है, रियल टाइम पे नहीं कर पाता है। यानी कि ये जो डेटा सारे जितने भी चीज़ें होती हैं ना, ये एक बार जाके कहीं स्टोर हो जाती हैं और उसको कहीं पर कलेक्ट करके रख लिया जाता है। ये जो डेटा होता है कहीं एक जगह स्टोर करके रख लिया जाता है, फिर उसके बाद Data Processing वगैरह परफॉर्म की जाती है, ठीक। अब देखो, it is not design for online transaction processing. Online transaction processing के लिए इसे नहीं डिजाइन किया गया। अब क्यों नहीं डिजाइन किया गया है? क्योंकि जो ऑनलाइन ट्रांजैक्शन होती है ना, वो ऐसा नहीं होता है कि आप अभी ट्रांजैक्शन करें और पाँच मिनट के बाद वो सक्सेसफुल हो, ऐसा तो नहीं होता है। ट्रांजैक्शन आपकी रियल टाइम पे जैसे ही होती है, ठीक है, तो इसलिए ट्रांजैक्शन के लिए भी ये, अ, डिज़ाइन नहीं किया गया इसे, ठीक है। और high queries contain high latency, यार इसमें लेटेंसी थोड़ी देखने के लिए ज़्यादा मिलती है। तो खैर ये कुछ लिमिटेशंस हैं, लेकिन एडवांटेजेस भी इसके बहुत हैं, ये मान के चलिएगा। ऐसे नहीं हम Hive को यूज कर लेते हैं हवा हवा में, तो इसके भी एडवांटेजेस वगैरह बहुत हैं, तो आप इसे यूज कर सकते हैं। तो अभी हमने Pig की बात की थी, तो उसके बाद हम Hive की बात कर रहे हैं, तो इन दोनों के बीच में थोड़ा हम डिफरेंसेस जान लेते हैं कि एक्चुअल में इनका यूज कहाँ कहाँ पे किया जाता है। देखो, Hive is commonly used by data analysts. जो डेटा एनालिस्ट्स वगैरह होते हैं ना, वहाँ पे वो लोग Hive का यूज करते हैं। और जो Pig यूज होता है ना, ये प्रोग्रामर्स यूज करते हैं। जैसे Pig Latin वगैरह स्क्रिप्ट वगैरह है ना, तो वहाँ पे लैंग्वेज वगैरह प्रोवाइड करता है, तो स्क्रिप्टिंग वगैरह करने के लिए हम Pig का यूज करते हैं। और जो Hive होता है, ये डेटा एनालिस्ट एनालिस्ट वगैरह जो होते हैं, एनालिस्ट वगैरह होते हैं, वहाँ पे इसका, अ, Hive का यूज करते हैं। अब देखो, Hive can handle structure data. Structure data handle करने के लिए आपका Hive यूज होता है। और जो Pig होता है ना, ये Hive, अ, स्ट्रक्चर तो करता ही करता है, as well as semi structure भी करता है, ठीक। अब देखो, Hive works on server side H D F S cluster, ये सर्वर साइड पे करता है Hive, ठीक। Pig होता है जो क्लाइंट साइड पे करता है, ठीक। अब Hive जो होता है स्लोअर है, Pig Pig के एज कंपेयर स्लोअर है Hive जो है, ठीक है, लेटेंसी इसमें हाई होती है, ठीक है। Pig जो होता है ये फास्टर है एज कंपेयर टू Hive, ठीक है। तो I hope ये चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। अब बात करते हैं Hive के आर्किटेक्चर एंड इंस्टॉलेशन के बारे में। ये देखो, Hive क्लाइंट के अंदर ये तीन चीज़ मिलती है आपको, thrift server, J D B C driver and O D B C driver. और Hive सर्विसेज के अंदर आपको मिलती है Hive वेब you आई और Hive server, C L I, Hive driver, ये सब चीज़ें मिलती हैं आपको सर्विसेज के अंदर। फिर यहाँ पे आपका Map Reduce आता है, यहाँ पे एच डी एफ एस आता है। तो इसे आप याद कर लीजिएगा, अगर एग्जाम में आपको क्वेश्चन पूछता है Hive architecture installation से रिलेटेड, तो यहाँ पर आपको ये चीज़ें बनानी होंगी। यहाँ पर देखो जे डी बी सी दिया, जे डी बी सी का नाम आप तो लोग तो सुने होंगे, अ, अगर जावा में आप लोग कोड वगैरह करते होंगे तो इसका नाम सुने होंगे, जो कि इसका फुल फॉर्म होता है जावा डेवलप जावा डेटाबेस कनेक्टिविटी होता है, जहाँ पे अगर हम डेटाबेस से कनेक्टिविटी वगैरह कराना चाहते हैं अपनी एप्लीकेशन से, तो वहाँ पर हम जे डी बी सी का यूज करते हैं। तो I hope कि वहाँ चीज़ें आप लोग सुने होंगे, अगर आपको पहले से पता है ना तो काफ़ी हेल्पफुल होगा चीज़ें आपको समझने में, ठीक। तो अब बात करते हैं हम Hive के कुछ सर्विसेज की। तो Hive के सर्विसेज में सबसे पहले सी एल आई आता है। सी एल आई का फुल फॉर्म आपको पता ही होगा, कमांड लाइन इंटरफेस होता है। तो Hive C L I is a shell where we execute Hive queries and command. तो जहाँ जो ये Hive सी एल आई होता है ना, वहाँ पे हम जो क्वेरीज होती है Hive की, जो कमांड्स वगैरह होते हैं वहाँ पे रन कराते हैं। और आपको पता ही होगा यार, जो कमांड लाइन इंटरफेस होता है वहाँ पे बस टाइप करना पड़ता है यार, यूँ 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 टाइप करना पड़ता है। अरे यार आप कमांड प्रॉम्प्ट तो देखे होंगे, वो तो कमांड लाइन बेस ही है यार, वहाँ पे भी सभी चीज़ें लिखनी पड़ती हैं, कुछ बटन्स वगैरह नहीं होता है कि लाओ क्लिक करके कुछ कर दें, नहीं नहीं होता है। उसको देखो Hive web user interface, the Hive web U I is just an alternative of Hive C I C L I. तो कुछ लोग होते हैं C L I command line interface नहीं यूज़ करना चाहते हैं, तो वो क्या करते हैं वेब यू आई को यूज़ करना चाहते हैं। तो एक अल्टरनेटिव है कि Hive वेब यू आई भी यूज कर सकते हैं। It it provides a web based U I for executing Hive query and commands, ठीक है। सेम काम दोनों करते हैं। ये कमांड लाइन होता है, कुछ लोगों को टाइप करके मन करता है करने के लिए तो वो सी एल आई यूज कर सकते हैं। कुछ लोगों को यार टाइप कमांड टाइप करना नहीं मन करता है तो वो क्या करते हैं वेब यू आई को यूज कर सकते हैं। और जो दोनों काम होता है क्वेरीज एंड कमांड को एग्जीक्यूट करने के लिए, यहाँ पर देखो क्वेरी एंड कमांड को एग्जीक्यूट करने के लिए, ठीक है। अब देखो Hive मेटा स्टोर होता है, बेसिकली Hive मेटा स्टोर क्या है होता है, it is a central repository. ये सेंट्रल रिपोजिटरी होती है that store all the structure information, जो कि जितने भी स्ट्रक्चर इन्फॉर्मेशन होती है सभी चीज़ों को स्टोर करती है और various tables and partition in the warehouse, ठीक है। वेरियस जो भी टेबल्स होते हैं, जो पार्टीशन होती हैं, उन सभी को वेयर हाउस में स्टोर करता है। और वेयर हाउस मैंने पहले बता दिया कि क्या होता है, ठीक। It also includes meta data of column and its type information. अब देखो ये मेटा डेटा को भी स्टोर करता है। मेटा डेटा क्या होता है, डेटा का डेटा, डेटा की इन्फॉर्मेशन। अब नेम नोड वगैरह आप लोग जब पढ़े थे तो आपको पता था कि यहाँ पे डेटा रहता था, ठीक है, यहाँ पे बहुत सारे डेटा रहते थे। इन सारे डेटा की इन्फॉर्मेशन कहीं तो स्टोर होती थी, तो इन सारे चीज़ों का मेटा डेटा यहाँ पे स्टोर होता था एक जगह, और जहाँ से हम सारे इन्फॉर्मेशन यहीं से निकाल लेते थे, जो कि हमें यहाँ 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 नहीं जाना पड़ता था। I hope कि आपको मेटा डेटा समझ में आ गया होगा, ठीक। अब देखो यहाँ पे Hive ड्राइवर दिया हुआ है। तो Hive ड्राइवर क्या है, it receives query from different sources like, जो Hive ड्राइवर होता है ना, जो हम लोग क्वेरीज लिखते हैं, कहाँ से लिखते हैं, सी एल आई को यूज करके लिखते हैं, वेब you आई को यूज करके लिखते हैं, थ्रिफ्ट से लिखते हैं, जे डी बी सी या O D B C driver. अरे यार ये देखो, अब देखो थ्रिफ्ट्स को, जे डी बी सी ड्राइवर वगैरह को जो लिखते हैं, ठीक है। अब वेब यू आई को, सी एल आई को यूज करके जो भी हम इस क्वेरीज लिखते हैं, ठीक है, क्वेरीज लिखते हैं, तो उन सभी क्वेरीज को ये रिसीव करता है। Hive ड्राइवर होता है जो, देखो ये Hive ड्राइवर है ना, ये सभी क्वेरीज को रिसीव करता है। ये transfer the queries to the compiler, और जो भी क्वेरीज होती है ना ये कंपाइलर को ट्रांसफ़र कर देता है, ठीक। अब Hive कंपाइलर क्या होता है, The purpose of the compiler is to parse the query and perform semantic analysis on the different query blocks and expression. अब सिमेंटिक एनालिसिस वगैरह मैं यहाँ नहीं बताऊंगा, आप कंपाइलर डिज़ाइन जब पढ़े होंगे तो वहाँ पे आपको अच्छे से पता होगा कि सिमेंटिक एनालिसिस वगैरह कैसे होती है, ठीक। It converts HiveQL statement into map reduce job. अब देखो Hive कंपाइलर जो होता है वो क्या करता है कि HiveQL के जो भी स्टेटमेंट्स वगैरह होते हैं Map Reduce जॉब में वो कन्वर्ट कर देता है। I hope कि चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। Hive के जो भी सर्विसेज हैं, तो ये जितने भी सर्विसेज थे ना, आपको I hope की चीज़ें समझ में आ गई होंगी। तो इसे समझ लेना क्योंकि Hive सर्विसेज वगैरह पूछते हैं एग्जाम में, तो आपको बहुत ही आसानी होगी आंसर करने में, ठीक। तो चलो बात करते हैं Hive इंस्टॉलेशन की, कि जब आप Hive को इंस्टॉल करना चाहते हैं तो कैसे इंस्टॉल करेंगे। तो सबसे पहले प्री रिक्विजिट जो होता है ये इतना होता है, ठीक है। प्री रिक्विजिट ये होगा आपका, सबसे पहले जावा इंस्टॉल होनी चाहिए आपके सिस्टम में। जावा नहीं है तो सबसे पहले ऑफिशियल वेबसाइट पे जाओ, वहाँ से जावा को इंस्टॉल करो। मतलब प्रोसेस आपको लिखने के लिए बोल देगा ना Hive इंस्टॉलेशन, तो आप अच्छे से लिखिएगा कि, कि आपको सबसे पहले कि आपको वेबसाइट पे जाना पड़ेगा ऑफिशियल, फिर वहाँ से डाउनलोड करना पड़ेगा आपके सिस्टम के अकॉर्डिंग 32 64 इसके अकॉर्डिंग, फिर पाथ वगैरह वेरिएबल वगैरह सेट करने पड़ते हैं, ठीक है। तो काफ़ी चीज़ें आपको वहाँ पर लिखनी पड़ेगी। तो एंड ये कमांड होता है जो कि आपको सी एम डी में सिंपल सा रन कराएंगे, जावा हाइफन हाइफन वर्जन, तो आपको बता देगा कि कौन सा वर्जन आप जावा का यूज कर रहे हैं और जावा इंस्टॉल है कि नहीं इंस्टॉल है, ठीक। फिर हडूप आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा, ठीक। उसके बाद देखो, उसके बाद क्या हो गया, प्री रिक्विजिट हो गया सब चीज़ें। अब इसके बाद आपको सबसे पहले अपाचे Hive की टायर फाइल को इंस्टॉल डाउनलोड करना पड़ेगा। फिर जिप फॉर्मेट में रहेगा तो सबसे पहले आपको अनजिप करना पड़ेगा जो भी डाउनलोड फाइल रहेगी, ठीक। फिर open the bash bash R C file को आपको ओपन करना है। फिर आपको होम पाथ, Hive का होम पाथ आपको प्रोवाइड करना है। पाथ आप लोग समझ रहे होंगे, इन्वायरमेंट वेरिएबल वगैरह पाथ देते हैं ना, तो आपको पता होगा। जैसे जावा इंस्टॉल आपने कभी किया होगा तो इन्वायरमेंट वेरिएबल में जाके आप पाथ ज़रूर सेट किए होंगे, ठीक है, तो इसलिए यूज करते हैं। फिर देखो अपडेट द इन्वायरमेंट वेरिएबल, वह इन्वायरमेंट वेरिएबल मैंने बताया ना कि जाके आपको अपडेट करना पड़ेगा वहाँ पे। Let's start the Hive by providing the file and command dollar Hive, इतना कमांड देने के बाद आप Hive को स्टार्ट कर सकते हैं और Hive की दुनिया में जाकर Hive को यूज कर सकते हैं। I hope कि ये चीज़ें आपको पूरी समझ में आ गई होंगी कि Hive का इंस्टॉलेशन प्रोसेस क्या होता है, Hive को कैसे इंस्टॉल करते हैं, ठीक। अब बात करते हैं कंपैरिजन विद ट्रेडिशनल databases. अब कंपैरिजन करते हैं हम ट्रेडिशनल डेटाबेसेस से, यानी कि ये तो थोड़ा नया डेटाबेस है। अब पुराने जो डेटा पुराने थे, पहले के थे, उनके साथ थोड़ा कंपेयर करके देखते हैं कि आखिर में ये इसका मामला क्या है, इसका सीन क्या है, ठीक। तो अब देखो, एक तरह I D B M S लिए हैं और एक तरह से आपका Hive लिए हैं, ठीक है। तो ये 92 स्टैंडर्ड है और यहाँ पर देखो एसक्यूएल 92 प्लस Hive स्पेसिफिक एक्सटेंशन है, ठीक। अब देखो अपडेट कैपेबिलिटीज़ में क्या है, इंसर्ट, अपडेट एंड डिलीट। आप R D B M S के अंदर ये सब चीज़ें कर सकते हैं, लेकिन Hive के अंदर इंसर्ट बट not update और डिलीट, आप इसमें बस इंसर्ट कर सकते हैं, बल्कि अपडेट और डिलीट नहीं कर सकते हैं, ठीक। ट्रांजैक्शन क्या होता है, ट्रांजैक्शन वगैरह एस होता है, नो यानी कि Hive के लिए नो ट्रांजैक्शन वगैरह ये नहीं होता है, और I D B M S होता है। ट्रांजैक्शन वगैरह की आज भी जो एप्लीकेशन बनाई जाती है ना यार, तो वो भी एसक्यूएल वगैरह I D B M S को ज़्यादातर यूज करके बनाई जाती है, ठीक। लेटेंसी में देखो सब सेकेंड मिनट्स और मोर, इसकी लेटेंसी ज़्यादा होती है, इसकी लेटेंसी कम होती है, और Hive की लेटेंसी ज़्यादा होती है, ठीक। इंडेक्सेस का देखो, any number of indexes very important for performance, ठीक। No indexes data is always scanned in parallel, ठीक है। और डेटा साइज क्या है, इसमें टेराबाइट में डेटा होता है, ये पेटाबाइट्स में होता है। डेटा पर क्वेरी, पर क्वेरी के हिसाब जीबीज में होता है, ये, ये पेटाबाइट्स में होता है। तो आप समझ रहे होंगे कहाँ कहाँ पे Hive अच्छा है। देखो यहाँ पे Hive अच्छा है, यहाँ पे ये नहीं अच्छा है, ये लो जा रहा है, ये हाई है, ठीक है। तो यहाँ पर आप समझ रहे होंगे कि कहाँ कहाँ पे Hive अच्छा है और कहाँ कहाँ पे I D B M S अच्छा है। I hope की चीज़ आप कंपेरिजन आपको समझ में आ गए होंगे। तो अब हम बात करते हैं HiveQL की, Hive क्वेरी लैंग्वेज की थोड़ी बात कर लेते हैं कि इसका सीन क्या है। तो इसके बारे में समझते हैं और इसी कॉन्सेप्ट को क्लियर करते हैं। तो सबसे पहले HiveQL में देखते हैं, HiveQL query language is a query language for Hive to process and analyse structured data in meta store. जो भी मेटा स्टोर में आपका डेटा होता है, ठीक है, उसको प्रोसेस एंड एनालाइज करने के लिए हम लोग HiveQL लैंग्वेज का यूज करते हैं। Hive support four file format, ये फोर फाइल फॉर्मेट को सपोर्ट करता है। पहला है text file, sequence file, O R C file, R C file. अब इन सारे फाइल्स के बारे में मैंने पीछे कवर कर रखा है, दूसरी यूनिट्स में, तीसरी यूनिट्स में मैंने कवर कर रखा है बहुत अच्छे तरीके से कि ये फाइल्स दिखने में कैसी होती है, क्या कंटेन करती है, कैसी होती है, किसमें बाइनरी के फॉर्मेट में डेटा होता है, क्या चीज़ें कैसे होती है, सब कवर कर रखा है। तो जाओ पीछे वीडियो नहीं देखा है तो पहले देख लो, अगर देखा है तो वेल एंड गुड, ओके। तो Hive सपोर्ट्स बहुत primitive and complex data type, ये primitive and complex data types के डेटा को सपोर्ट करता है। प्रीमिटिव में क्या डेटा होता है, न्यूमेरिक, बुलियन एंड स्ट्रिंग आपका प्रीमिटिव में आता है, और कॉम्प्लेक्स डेटा टाइप्स में आता है एरे एंड मैप्स, ठीक है। तो एरे एंड मैप्स का जो डेटा होता है वो आपका आता है कॉम्प्लेक्स में। मैप्स आप हैश मैप वगैरह पढ़े होंगे जिसमें की एंड वैल्यू होता है, ये सारे डेटा वगैरह आपका कॉम्प्लेक्स में आते हैं एरेज वगैरह का। और न्यूमेरिक, बुलियन, बुलियन, न्यूमेरिक मतलब यार एक दो तीन चार पाँच, और बुलियन ट्रू फॉल्स, और स्ट्रिंग में आपका इसके अंदर अगर जो भी डेटा आपका लिखा रहेगा, जैसे मोहन मान के चलो, तो ये आपका आ जाएगा स्ट्रिंग के अंदर। I hope कि क्यूएल आपको समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं querying data and user defined function. तो UDF के बारे में थोड़ा देखते हैं कि इसका सीन क्या है। तो सबसे पहले हम Querying data देखते हैं। तो सबसे पहले हम सेलेक्ट के बारे में देखते हैं, सेलेक्ट स्टेटमेंट। अगर आप एसक्यूएल में कोड किया ना यार, आप सेलेक्ट पढ़े होंगे, सेलेक्ट कैसे यूज करते हैं, वही है ना कि एसक्यूएल अगर जिसको पहले से आती है तो इसे सबसे पहले मान के वो, वो मान के चले ना कि वो बहुत ही आसानी से ये पार्ट कवर कर लेगा। Pig, Pig है और Hive है और जो आपका HBase है, बड़े आसानी से वो सभी चीज़ें उसको कॉन्सेप्ट समझ में आएंगी, ठीक। तो चलो पहले बात करते हैं सेलेक्ट स्टेटमेंट की। तो is use to retrieve the data from a table. Table से
डेटा को रिट्रीव करने के लिए हम लोग सेलेक्ट का यूज करते हैं। वेयर, ये वेयर है, where clause work similar to a condition, it filters data using the condition gives you a finite result. Where का यूज हम बेसिकली कंडीशन लगाने के लिए करते हैं। तभी आपका यहाँ पे इसी एग्जांपल में ना, ये जो एग्जांपल है यहाँ पे आपका सभी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। तो ये देखो आपके पास एक टेबल दिया हुआ है, ठीक है, इस ये टेबल आपके पास दिया हुआ है। तो इस टेबल पर हम कुछ ऑपरेशन परफॉर्म करते हैं, आ, कुछ क्वेरी को रन कराते हैं। जैसे देखो Hive के अंदर मैंने लिखा सेलेक्ट, सेलेक्ट कहाँ से करना है, फ्रॉम एम्प्लॉय टेबल। तो ये एक टेबल बनी हुई है जिसका नाम एम्प्लॉय है, एम्प्लॉय टेबल है, ठीक है। तो हम लोग सेलेक्ट करते हैं एम्प्लॉय टेबल को, ठीक है। तो हमने सेलेक्ट कर लिया, ठीक है। अब सेलेक्ट करने के बाद where salary is greater than thirty thousand, यानी कि एम्प्लॉय जितने एम्प्लॉय उसमें सेलेक्ट करने हैं ना, सभी सभी चीज़ों को सेलेक्ट करना है, यानी कि जिसका थर्टी थाउजेंड से ज़्यादा सैलरी हो। अब देखो पैंतालीस हज़ार, पैंतालीस हज़ार, चालीस हज़ार, चालीस हज़ार। अब देखो ये बेचारा करण की तीस हज़ार सैलरी है, तो ये इस इस टेबल के अंदर नहीं आया। यानी कि ऐसे ही आपको जब डेटा फेच करना रहेगा कि एज अ कंडीशन कुछ देखे कि इसकी सैलरी से ज़्यादा हो तो हमें इस सब सारा डेटा दे दो, तो वही सब ऑपरेशन परफॉर्म करने के लिए हम लोग यूज करते हैं। I hope ये चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगे। तो अब हम बात करते हैं यूडीएफ की, यूजर डिफाइंड फंक्शन की। तो हम बात करते हैं यूडीएफ यानी कि यूजर डिफाइंड फंक्शन के बारे में, ठीक है। तो पहले नंबर पर क्या दिया हुआ है, in Hive the user can define own function to meet certain client requirements. तो देखो क्लाइंट की कुछ रिक्वायरमेंट्स होती है, तो यहाँ पर क्या कर सकता है जो यूजर्स होता है वो खुद के फंक्शन को लिख सकता है। मैंने बताया था ना कि कुछ पैसे प्री डिफाइंड फंक्शन होते हैं जो कि पहले ही से लिखे होते हैं, जैसे प्रिंटफ का मैंने बताया था जो कि प्री डिफाइंड फंक्शन होता है। और यूजर डिफाइंड फंक्शन जैसे इवन आउट के लिए आपको कोई आप फंक्शन लिखना चाहते हैं तो वो आपका होता है यूजर डिफाइंड फंक्शन। तो ऐसे ही कुछ होते हैं यूजर डिफाइंड फंक्शन जो खुद हम लोग डिफाइन करते हैं किसी सर्टेन टास्क को करने के लिए। These are known as U D F in Hive. Hive के टर्म में हम UDFs बोलते हैं, ठीक है। जब ये टर्म आए तो समझ जाइएगा कि यूजर डिफाइंड फंक्शन वहाँ पे बोला जा रहा है, ठीक है। तो user defined function written in Java for specific modules, कुछ स्पेसिफिक मॉड्यूल्स के लिए, ठीक है, ये जावा में लिखे गए हैं। और जो भी यूज़र डिफाइंड फंक्शन होते हैं ना वो स्पेसिफिक मॉड्यूल के लिए जावा में लिखे गए हैं, ठीक। अब देखो some of UDFs are specifically design for the reusability of code in application framework. Reusability के लिए भी फंक्शन को आ, लिखा जाता है। जैसे कि मान लीजिए हम फंक्शन क्यों लिखते हैं किसी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में, लाइक कुछ हम लोग कोड मान लीजिए बीस लाइन का कोड लिखे हैं किसी फंक्शन के अंदर, ठीक है। एक फंक्शन है, मान चलो ये एक फंक्शन हमने लिखा और इसमें बीस लाइन का कोड है, ठीक है। अगर सेम फंक्शनैलिटी कहीं और हमें इसको यूज करनी है तो क्या करोगे, बीस लाइन का कोड फिर से थोड़े लिखोगे, सिंपल सा इस फंक्शन को कॉल कर लोगे
और एक लाइन में फंक्शन वगैरह सिंपल सा कॉल कर लोगे, जो भी पैरामीटर वगैरह होंगे पास कर दोगे और फिर उसको तुम्हारा फंक्शन कॉल हो जाएगा। तो यहाँ पर तुम्हें 20 लाइन का कोड नहीं लिखना पड़ेगा यार, तो यही तो रीयूजिबिलिटी वहाँ पे आपकी बढ़ जाती है, ठीक है। उस कोड को आप मल्टीपल मल्टीपल जगह पे यूज कर पाते हो। During the query execution, the developer can directly use the code and UDFs will return output according to the user defined task. वही है कि जो भी यूजर डिफाइंड टास्क असाइन होते हैं उसके अकॉर्डिंग वो आउटपुट्स वगैरह देता है। It provides high performance in term of coding and execution. अब देखो हाई परफॉर्मेंस देता है, यानी कि जब फंक्शन को आप मल्टीपल टाइम यूज कर सकते हैं, कोडिंग भी आपकी, कोडिंग की टाइम आपकी कम कर देता है, यानी कि आपको उतने सारे कोड नहीं लिखने पड़ते हैं, और एग्जीक्यूशन भी यार काफ़ी फास्ट हो जाता है कोडिंग का आपका, ठीक है। अब देखो for example for string streaming we don't have any pre defined function in Hive, ठीक है। अब देखो स्टीमिंग, स्ट्रिंग स्टीमिंग के लिए हमारे पास कोई प्री डिफाइंड फंक्शन Hive में नहीं है। प्री डिफाइंड फंक्शन क्या है, जो पहले से फंक्शन डिफाइन होते हैं उस पर्टिकुलर टूल से या पर्टिकुलर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में जो फंक्शन पहले से डिफाइन होते हैं वो प्री डिफाइंड फंक्शन होते हैं। तो फॉर स्ट्रिंग स्टीमिंग के लिए पहले से कोई भी फंक्शन डिफाइन नहीं किया गया Hive में, ठीक है। तो for this we can write stream UDF in Java. तो इसके लिए हम लोग एक फंक्शन, यूजर डिफाइंड फंक्शन लिख सकते हैं जावा में, ठीक है। Whenever we required stream functionality, जब कभी भी हमें स्ट्रीम फंक्शनलिटी की ज़रूरत पड़ेगी तो रिक्वायरमेंट हमें फील होगी तो हम डायरेक्टली यार उस फंक्शन को कॉल कर सकते हैं Hive में, ठीक। I hope की चीज़ें आपको समझ में आ गई होगी कि यूजर डिफाइंड फंक्शन Hive में क्या होता है, ठीक। तो एक लाइक कर दीजिए अगर आपको चीज़ें समझ में आ गई होंगी, ठीक। तो चलो अब बात करते हैं Sorting and aggregating के बारे में, ठीक। तो यहाँ पर Sorting and aggregating के बारे में मैंने लिखा है, तो इसे सिंपली से आप समझ जाइएगा, ठीक है। तो समझ भी जाएंगे, आप पढ़ लीजिएगा, मैं यहाँ पे बस सिंपल से आपको बता देता हूँ। देखो ये फ्रॉम सबसे पहले लगा है रिकॉर्ड टू, यानी रिकॉर्ड टू से डेटा लेना है। तो सेलेक्ट क्या करना है आपको, सेलेक्ट स्टेटमेंट लगाया है यहाँ पर, ईयर एंड टेम्परेचर को सेलेक्ट करना है डिस्ट्रीब्यूटेड बाय ईयर, ठीक। और सॉर्ट बाय क्या करना है, year, year A S C and temperature D S C, समझ रहे हो। टेम्परेचर को डिक्रीजिंग ऑर्डर में आपको सेलेक्ट करना है और जो आपका ईयर है वो इंक्रीजिंग ऑर्डर में। इंक्रीजिंग ऑर्डर कुछ लग रहा है 49, 49, 50, 50 एंड 50 इंक्रीजिंग ऑर्डर में। और देखो टेम्परेचर जो है आपका डिक्रीजिंग ऑर्डर एक सौ ग्यारह, अठहत्तर, बाईस, जीरो, माइनस ग्यारह, ये आपका डिक्रीजिंग ऑर्डर में। तो ये सब चीज़ें आपके करने के लिए करते हैं, ठीक। I hope की चीज़ आपको समझ में आ गई होंगी। ये बस एक बार पढ़ लोगे ना यार, समझ में आ जाएगा, तो मुझे नहीं लगता बताने की ज़रूरत है, ठीक है। तो ये देखो कैसे देख रहा है, ऐसे आप भी तो नहीं देख रहे हो कि आप बोल रहे हो यार बस पढ़ लेना, ठीक है। तो यार I hope कि ये एग्जाम्पल आपको बस समझ में आ जाना। एग्जाम्पल अगर एग्जाम में लिख देते हो ना तो एग्जामिनर खुद पढ़ेगा भी नहीं, ठीक है। तो ये देखो Map Reduce scripts के बारे में आप देखते हैं, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है, इसे थोड़ा ध्यान से समझने की कोशिश करिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखो using an approach like Hadoop streaming the transform map and reduce clauses make it possible to invoke an external script of program from Hive. ठीक है, अब देखो जो चीज़ हमने अभी पीछे किया था, अब उसे अगर मैप एंड रिड्यूस की मदद से अगर करें तो कैसे होगा, स्क्रिप्ट्स वगैरह को यूज करके अगर हम करें तो कैसे होगा। सबसे पहले from record to, record to से हमें लेना है। अब मैप क्या करना है, ईयर टेम्परेचर एंड क्वालिटी, ठीक, using is good quality dot P Y. ये डॉट पी वाई जो आपको दिख रहा है ना, ये एक्सटेंड, ये आपकी स्क्रिप्ट है जो कि पाइथन में लिखी गई है, और पाइथन में पी वाई होता है ना, उसका एक्सटेंशन होता है। सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज और डी डॉट सी देखे होंगे, और एच टी एम एल में क्या है, डॉट एच टी एम एल होता है। मैं एक्सटेंशन बता रहा हूँ, एक्सटेंशन क्या, एक्सटेंशन क्या होता है, ठीक है। तो जावा जब सेव करते हैं तो डॉट जावा होती है, ठीक है। तो ऐसे ही पाइथन में जब सेव करते हैं तो डॉट पी वाई करते हैं, तो ये पाइथन में एक स्क्रिप्ट लिखी गई है, ठीक है, यूजिंग इस स्क्रिप्ट के थ्रू एज ईयर टेम्परेचर, ठीक है, और मैप आउटपुट, ठीक है। और रिड्यूस में क्या है, ईयर एंड टेम्परेचर है, using map maximum temperature reduce dot P Y, एक स्क्रिप्ट यहाँ पे है, एज के अंदर लिखा गया ईयर एंड टेम्परेचर। और फिर उसके बाद देखो ये आपका आउटपुट ऐसा देखने के लिए मिल रहा है। तो ये जो जितने टास्क हो रहे हैं ये मैप एंड रिड्यूस के साथ हो रहे हैं। यहाँ पर देखो, यहाँ, यहाँ पर आपका मैप का लिखा गया है, यहाँ देखो मैप का, यहाँ पर देखो रिड्यूस का। तो ऐसे ही मैप एंड रिड्यूस को यूज करके, स्क्रिप्ट को यूज करके आपको आउटपुट्स वगैरह आ जाता है, ठीक है। अब देखो ज्वाइन ऑपरेशन देखते हैं। ज्वाइन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, समझिएगा इसे, ठीक है। अब देखो सबसे पहले इनर ज्वाइन की बात करते हैं। इनर ज्वाइन का काम क्या होता है कि जो दोनों में मैच करता है उसे लेते हैं। मान के चलो एक गोला ये है, एक गोला ये है, यानी कि ये पार्ट दोनों में मैच कर रहा है, यानी कि इस पार्ट को लेंगे। तो ऐसे ही देखो यहाँ पर एक ये है, एक टेबल ये है, एक टेबल यहाँ पे है। तो हमने क्या किया, select star from sales, sales एक टेबल से हमने इतना डेटा को निकाल लिया। आपका जॉय आ गया, दो आ गया, हैंक चार है, अलीफ जीरो है, ईव तीन है और हैंक दो है। फिर एक जगह पे हमने सेलेक्ट स्टार फ्रॉम थिंग्स, एक टेबल थिंग्स है और जहाँ से हमने इतना डेटा को निकाल लिया है। इसमें दो टाई है और चार कोट है, तीन हैट है, एक स्कार्फ है, ठीक है। अब देखो we can perform an inner join. अब इस पर इनर ज्वाइन अगर हम परफॉर्म करते हैं तो कैसे क्या होगा, तो सबसे पहले हम सेलेक्ट करेंगे, सेल्स को सेलेक्ट करेंगे, स्टार और थिंग्स को। स्टार का मतलब होता है पूरी चीज़ों को सेलेक्ट करना, ठीक है। एसक्यूएल में आप पढ़े होंगे, इसलिए मैं छोटी छोटी चीज़ों को बता नहीं रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है। अब देखो from sales join things on sales ID equal to things dot ID. अगर सेल्स की आईडी थिंग्स की आईडी से अगर मैच कर रही है तो उन सबका डेटा मुझे दिखा दो, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या हुआ इनर ज्वाइन में। अब देखो जॉय दो है, टाई दो है, मैच कर रहा है, ये आ गया। अब देखो हैंक इसमें कहाँ पे दो और है, देखो आईडी दो है इसकी, हैंक की दो है। अब देखो हैंक की यहाँ पे दो आ गई। अब इसमें देखो दो किसकी आईडी है, मैच कर रही है टाई से, चलो दो टाई से यहाँ पे आ गया। अब फिर इसमें देखो इससे आगे किसकी आईडी आ रही है, तीन आ रही है, तो ईव तीन लिया। अब इसमें देखो तीन कहीं पर दिया आईडी, हाँ तीन हैट की है, तो ये देखो तीन आ गई। फिर इसके बाद देखो चार है, तो चार है तो चार हैंक यहाँ पे आ गई, चार इसमें कहीं और कोट की है तो चार चलो यहाँ पे आ गई। लेकिन आप यहाँ पे अली देख रहे हैं जीरो है, अली जब जीरो है तो इसमें तो कहीं नहीं आईडी जीरो है, यानी कि ये कंडीशन आपकी हो जा रही है फॉल्स, यानी कि sales dot ID, sales dot ID में अली की जीरो की आईडी थिंग्स डॉट आईडी, यानी कि थिंग्स में कोई आईडी ही नहीं है जीरो की, तो इसके इक्वल टू ही नहीं है, तो इसलिए कि यानी कि टेबल में आपका डेटा आएगा नहीं। यानी कि इनर ज्वाइन आपको समझ में आ गया होगा कि जो दोनों में मैच करता है वो इनर ज्वाइन के अंदर शो हो रहा होता है। तो बात करते हैं आउटर ज्वाइन की। तो आउटर ज्वाइन में तीन होता है, एक लेफ्ट आउटर ज्वाइन होता है, एक राइट आउटर ज्वाइन होता है और एक आपका होता है फुल आउटर ज्वाइन। तो इन सभी चीज़ों को बहुत अच्छे से समझिएगा, ठीक। तो सबसे पहले हम लेफ्ट आउटर ज्वाइन की बात करते हैं। तो सिंपल सा है, सेल्स एंड थिंग्स को लिया, सेलेक्ट किया और फ्रॉम लेफ्ट आउटर ज्वाइन यहाँ पे लगाया। ये लिखना पड़ता है आपको left outer join things on sales ID dot equal to things dot ID. तो यहाँ पे क्या करें, लेफ्ट आउटर ज्वाइन में क्या होता है, ये लेफ्ट की चीज़ों को लेता ही लेता है, लेफ्ट की जितनी चीज़ें होंगी लेता ही लेता है, भले राइट वाले को ना ले, राइट वाले को नल कर देता है, ठीक। अब देखो यहाँ पर अली लिया, लेफ्ट की सभी चीज़ों को लेगा ये। अब देखो लेफ्ट की सारी चीज़ों को उठा लिया, ये पाँच थे, ये देखो लेफ्ट में ये पाँच था ना, एक दो तीन चार पाँच था ना, तो पाँच को ले लिया पूरा। अब इसमें देखो अली का जीरो है तो इसमें कोई आईडी मैच नहीं कर रही है, इसलिए यहाँ पे नल नल दे दिया, ये बाकियों का मैच करा के लिख दिया। अब राइट आउटर ज्वाइन में क्या होता है, ये राइट का पूरा लेता है, राइट का पूरा लेता है, ठीक है। तो राइट का अगर पूरा ले रहा है तो यहाँ पर देखो राइट का में क्या है, टाई है, कोट है, हैट है, स्कार्फ है, चार है तो चार देखो स्कार्फ और टाई, टाई दो बार है, हैट हैट, यानी कि पहला जो स्कार्फ है तो स्कार्फ का तुम्हारा इसमें आईडी मैच कहीं कर रहा है, एक एक कहीं आपको दिख रहा है इसमें ऊपर वाले में, और इसमें देखो एक कहीं दिख रहा है, नहीं दिख रहा है ना, तो एक ले लिया राइट साइड वाला, लेकिन यहाँ पे अगर कुछ नहीं मिला लेफ्ट वाले में तो नल दे दिया। और बाकी ये जो चार हैं ये आपको पता है, ये देखो आईडी मैच कर गई, दो की, दो की, तीन की, तीन की, चार की, चार की। तो ऐसे ही लेफ्ट राइट आउटर ज्वाइन में होता है। और फुल आउटर ज्वाइन का एक बार देख लेते हैं क्या सीन है। फुल आउटर ज्वाइन का आता है, लेफ्ट वाली चीज़ें भी लेता है और राइट वाली भी चीज़ें लेता है, यानी कि कुछ भी मिक्स नहीं करता है। अब देखो लेफ्ट वाली चीज़ें लिया तो अली जीरो है और जीरो आईडी मैच नहीं कर रही है राइट साइड में, इसलिए यहाँ पे नल कर दिया।
एक स्कार्फ लिया, एक जो आईडी है ये आपकी लेफ्ट साइड में मैच नहीं कर रही है, यानी कि लेफ्ट साइड में मैंने नल नल कर दिया, ठीक। सेम ऐसी चीज़ें आपका आपकी यहाँ पर आईडी मैच कर रही हैं, दो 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 तीन तीन चार चार, तो ये आपकी चीज़ें लिख दी, यानी कि फुल आउटर ज्वाइन क्या करता है, लेफ्ट राइट दोनों ले लेता है, ठीक है। तो अब बात करते हैं Subqueries. Subqueries भी थोड़ी इंपॉर्टेंट है, इसे भी समझ लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर बेसिकली ये Subqueries का जो मैंने ऊपर लिखा है ना, ये दोनों चीज़ें आप पढ़ लीजिएगा, चीज़ें आपको समझ में आ जाएंगी। और ये मैंने इसका एक एग्जाम्पल दे दिया है, तो इसे आप देख लीजिएगा, आपको अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा। मुझे नहीं लगता मुझे ये बताने की ज़रूरत आपको पड़ेगी। अगर क्वेरीज आपको पीछे वाली चीज़ें समझ में आ गई है, जो मैंने पीछे बताया कि कैसे स्टेटमेंट्स वगैरह रन होते हैं ना, तो ये जब पढ़ेंगे तो आपको चीज़ें समझ में आ जाएंगे। अब बात करते हैं हम लोग अपाचे HBase के बारे में। तो ये अब, अब तक हमने Pig को कवर कर लिया, ठीक है, Hive को कवर कर लिया। अब हमारा तीसरा जो आ रहा है ना वो HBase है। HBase भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये HBase का लोगो है, ठीक है, ऑफिशियल लोगो है। तो ये HBase है। तो अब एच, HBase के बारे में चलिए अब समझते हैं हम लोग। तो इसके HBase का सबसे पहले हम कॉन्सेप्ट देखते हैं। मैं हमेशा बोलता हूँ किसी चीज़ को पढ़ने से पहले हमें उसका कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए कि यार एक्चुअल में चीज़ होती क्या है, हम इसे पढ़ने क्यों जा रहे हैं, ये सारी चीज़ हमें पता होनी चाहिए। तो इसे पढ़ने से पहले मैं एक बार फिर चैनल की बात कर लेता हूँ। मैं आप इस वीडियो का टारगेट 300 लाइक रखता हूँ, जो कि ये फिफ्थ यूनिट है, जो कि लास्ट वीडियो है Big Data की, ठीक है। तो आप यार 300 लाइक का मैं टारगेट रख रहा हूँ, तो यार आप पूरा करोगे कि नहीं करोगे? तो यार प्लीज़ मैं आपसे कहता हूँ कि एक लाइक ज़रूर, एक, एक लाइक ज़रूर यार दे दो, और कमेंट करके मुझे बस इतना लिख दो कि हाँ वीडियो हेल्पफुल है, बस इतना लिख दो यार, मुझे और कुछ नहीं चाहिए, बस एक लाइक कर दो और बस इतना लिख दो कमेंट में कि ये वीडियो बहुत ही हेल्पफुल है, ठीक। I hope कि आप ये करेंगे। तो 5 मिनट के लिए वीडियो पॉज करिए, जाइए थोड़ा रेस्ट वगैरह कर लीजिए, इतने देर से आप वीडियो देख रहे होंगे, ठीक है। तो उतने देर में आप एक लाइक एंड एक कमेंट तो यार कर सकते हो ना, तो करो, ज़रूर करो, ठीक। तो चलो I hope कि आप 5 मिनट रेस्ट कर लिए होगे। तो चलो अब बात करते हैं हम HBase के कॉन्सेप्ट की, ठीक। तो अब बेसिकली पहले पॉइंट पे क्या है, HBase is a distributed column oriented database. यह ध्यान देना, डिस्ट्रीब्यूटेड कॉलम ओरिएंटेड डेटाबेस है ये, ठीक है। ये एक डेटाबेस है जो कि डिस्ट्रीब्यूटेड कॉलम ओरिएंटेड डेटाबेस का कॉन्सेप्ट है ये, इतना ध्यान देना, ये की कॉन्सेप्ट होता है यार, एग्जाम में आप इसे हाईलाइट करके लिख दीजिएगा कि HBase जो होता है वो डिस्ट्रीब्यूटेड कॉलम ओरिएंटेड डेटाबेस है, ठीक। Build on the top of the Hadoop file system, it is an open source, ये ओपन सोर्स है, इसे कोई पैसा देने की जरूरत हमें नहीं पड़ती, आसानी से फ्री में यूज कर सकते हैं। इसके कोड ऑनलाइन अवेलेबल हैं, ठीक। And it is horizontally scalable, horizontally vertically में स्केलेबल आपको पहली यूनिट या दूसरी यूनिट में सारी चीज़ें मैंने कवर कर रखा है कि स्केल, स्केलिंग कैसे काम करती है, वर्टिकल स्केलिंग होती है, हॉरिजॉन्टल स्केलिंग होती है, तो ये हॉरिजॉन्टली कैसे स्केल कर रहा होता है, ठीक। अब देखो मैं एक बार फिर बता देता हूँ हॉरिजॉन्टली कैसे होता है। बेसिकली जो भी चीज़ स्केल हो रही होंगे ना, ऐसे होंगे, हॉरिजॉन्टली हो रहे होंगे, ऐसे ऐसे। और मैंने बताया था कि जब हॉरिजॉन्टल स्केलिंग में क्या होता है कि एक सिस्टम है, कोई आप ऑपरेशन परफॉर्म कर रहे हैं, अगर ये बाउंस कर जा रही है, सिस्टम पूरा लोड नहीं उठा पा रहा है, एक सिस्टम और हम बगल में ऐड कर देते हैं।
यानी कि हॉरिजॉन्टल स्केलिंग का। फिर ये नहीं उठा, ये भी फुल हो गया तो लाइव एक सिस्टम और ऐड कर देते हैं। ये अलग अलग सिस्टम ऐड करते हैं हॉरिजॉन्टल स्केलिंग में। और वर्टिकल स्केलिंग में क्या होता है कि ये एक सिस्टम है, इसका एक सीपीयू बगल में लगा हुआ है, यानी कि हम कोई ऑपरेशन इस पर परफॉर्म कर रहे हैं और हमें आठ जी बी रैम कम पड़ जा रही है, तो इसमें क्या करेंगे, इसी सिस्टम के अंदर आठ जी बी रैम का लैपटॉप, आठ जी बी रैम के स्लॉट और लगा देंगे, उस स्लॉट में आठ जी बी रैम और लाकर डाल देंगे, सोलह जी बी रैम हो जाएगा। यानी कि वर्टिकल स्केलिंग क्या करते हैं, सिस्टम के अंदर ही हम चीज़ों को बढ़ाते जाते हैं, बढ़ाते जाते हैं, और हॉरिजॉन्टल स्केलिंग में हम नए नए सिस्टम को ऐड करते जाते हैं सेपरेट, ठीक है। तो ऐसे ही हॉरिजॉन्टल स्केलिंग क्या होता है कि इसमें हम ऐसे ही राइट साइड में ऐसे ऐसे ऐड करते जाते हैं इसमें, ठीक, वर्टिकली नहीं करते हैं कि ऐसे ऐसे, ठीक है। उसके बाद देखो, HBase is a data model that is similar to Google's uh, Bigtable designed to provide quick random access to huge amount of structured data. अब बेसिकली जो HBase का कॉन्सेप्ट बेसिकली जो है ना, हम एक डेटा सेट में से रैंडम एक्सेस अगर हम लेना चाहते हैं, स्ट्रक्चर्ड डेटा अगर हमारे पास है और उसमें से अगर हम रैंडम एक्सेस लेना चाहते हैं तो उसके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होता है यार HBase, ठीक है। It leverage the fault tolerance provided by the Hadoop file system. अब फॉल्ट टॉलरेंस मैं बहुत बार बता चुका हूँ पीछे क्या होता है, वो डिवाइस जो कि इतना कैपेबल होती है कि कुछ प्रॉब्लम्स वगैरह आने पर उसे सॉल्यूशन करने, उसे उसे सॉल्यूशन प्रोवाइड करने के लिए खुद डिसीजन ले सके, ठीक है। कोई भी प्रॉब्लम अकर होता है, कोई सिस्टम फेल्यूर या डेटा लॉस या कोई प्रोसेस है वो बीच में रुक जाता है, तो इतना कैपेबल होता है कि उस चीज़ को फिर से वो कवर कर सके, ठीक है। तो वही होता है फॉल्ट टॉलरेंस। अब बात करते हैं, it is a part of Hadoop ecosystem that provides random real time read write access to data in the Hadoop file system. अब देखो, इसके पहले हमने Hive की बात किया था, वो रीड राइट रियल टाइम पे नहीं करता था, लेकिन जो HBase होता है ये रियल टाइम पे करता है, ये ध्यान देना, ठीक है। तो ये हडूप इकोसिस्टम का एक पार्ट है और जो कि random real time read and write का एक्सेस हमें देता है, ठीक। अब देखो, स्टोरेज मैकेनिज्म इन HBase. अब स्टोरेज मैकेनिज्म क्या है HBase का, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट, इसे ध्यान से समझिएगा। HBase is a column oriented database, ये ध्यान दीजिएगा, कॉलम ओरिएंटेड डेटाबेस है, ठीक है। Table in it are sorted by row, row के थ्रू जितने भी टेबल्स होते हैं ना वो आपके रो के थ्रू सॉर्टेड होते हैं। The tables schema defines only column families, अभी मैं कॉलम फैमिलीज आपको दिखाऊंगा, which are the key value pairs, key and value pairs में होती है। और टेबल है मल्टीपल कॉलम फैमिली, एक टेबल के पास मल्टीपल कॉलम फैमिलीज हो सकती है। Each column families can have any number of column, जो भी जो भी कॉलम फैमिलीज होती है ना, जो कॉलम फैमिली होती है उसके पास उसके पास कितने भी नंबर्स ऑफ कॉलम हो सकते हैं, ठीक। अब देखो, tables table is a collection of row, जो टेबल होता है वो कलेक्शन ऑफ रोज का होता है। Rows is a collection of column families. इसको मैं चलो एग्जांपल के साथ बताते चलता हूँ। ये देखो, given below in example schema of table in HBase. यहाँ पे मैंने बताया था ना कि ये टेबल है मल्टीपल कॉलम फैमिलीज, ये देखो ये कॉलम फैमिलीज है,
ठीक, अब देखो each column family can have any number of columns. ये जो कॉलम है कुछ भी नंबर्स में हो सकते हैं, ऐसा ना मैं यहाँ तीन लिया हूँ तो कुछ भी हो सकते, तीन से ज़्यादा भी हो सकते हैं। ठीक, अब देखो table is a collection of row, collection of row हो जाए होता है। It is a collection of column families, collection of column family, ये देखो collection of common column families. ठीक, column family is a collection of columns, जो कॉलम फैमिली होती है ये कलेक्शन ऑफ होती है कॉलम्स की, column one two three, column one two three, और ये कॉलम होते हैं बढ़ भी सकते हैं, वन टू थ्री से ज़्यादा भी हो सकते हैं। ठीक, और column is a collection of key value pair, और जो कॉलम होते हैं ये जो कॉलम वन टू थ्री है ना, ये collection of key and value के हो, पेयर्स के होते हैं। I hope कि चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। और थोड़ा row oriented database and column oriented database, तो जैसा कि HBase जो है ये कॉलम ओरिएंटेड डेटाबेस है, तो आप ये ना कन्फ्यूजन है कि रो ओरिएंटेड डेटाबेस क्या होता है और कॉलम ओरिएंटेड डेटाबेस क्या होता है। तो जो रो ओरिएंटेड डेटाबेस होता है ये it is suitable for online transaction process, जो भी ऑनलाइन ट्रांजैक्शन प्रोसेस वगैरह होता है ना, इसे शॉर्ट में ओ एल टी पी बोलते हैं, उसके लिए हेल्पफुल होता है। ठीक, और कॉलम बेस जो होता है it is suitable for online analytical processing, O L A P. O L A P के बारे में मैंने पीछे बता दिया है, मैं फिर बता देता हूँ कि ये क्या करता है कि जो बड़े बड़े बिजनेसेस होते हैं उनके डेटा को ये ऑर्गेनाइज करता है, उनके डेटा को ये ऑर्गेनाइज करता है, और जो डेटा ऑर्गेनाइज करता है इस डेटा पर हम कॉम्प्लेक्स एनालिसिस वगैरह कर सकते हैं। ठीक है, तो ये हमें सपोर्ट प्रोवाइड करता है कि हाँ भाई तुम आओ, तुम इस पर कॉम्प्लेक्स एनालिसिस वगैरह, इस पर एनालिसिस वगैरह कर सकते हो। ठीक है, तो इसलिए ओलैप का यूज वहाँ पे करते हैं। अब देखो such databases are design for small number of rows and column. जो रो ओरिएंटेड डेटाबेस होते हैं ये छोटे small numbers of row and column के लिए डिजाइंड होते हैं, और कॉलम जो होते हैं ना ये ह्यूज कॉलम ओरिएंटेड डेटाबेस जो होता है ये ह्यूज टेबल्स के लिए डिजाइन किया जाता है। ठीक, अब Big Data में यार हम बात कर रहे हैं तो यहाँ पे छोटे मोटे चीज़ों के लिए हम बात ही नहीं करते हैं, हर चीज़ें बड़ी बड़ी हो रही होती हैं। ठीक, तो चलो इसके बाद बात करते हैं HBase versus R D B M S की। तो HBase versus R D B M S एक काफ़ी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, तो इसे बहुत ध्यान से समझिएगा। ठीक है, तो एक साइड हम बात करेंगे आर डी बी एम एस की, एक साइड बात करेंगे HBase की। ठीक, it requires S Q L, ये रिक्वायर करता है एस क्यू एल, इसे स्ट्रक्चर्ड क्वेरी लैंग्वेज की ज़रूरत पड़ती है, यहाँ पे नो एस क्यू एल की। अब नो एस क्यू एल मतलब नॉन स्ट्रक्चर्ड क्वेरी लैंग्वेज वाला समझना, मंगो डी बी वगैरह का जो कॉन्सेप्ट मैं बोल रहा था वो है, मतलब ऐसा ना समझना ना, ना एस क्यू एल, ऐसा मत समझ लेना, ये नो एस क्यू एल है। ठीक है, ये खुद ही एक एस क्यू एल होता है। ठीक, और it has a fixed schema, इसके बाद फिक्स्ड स्कीमा होता है, इसके पास कोई फिक्स्ड स्कीमा नहीं होता है। ठीक, और it is row oriented, R D B M S जो होता है ये रो ओरिएंटेड होता है, और जो HBase होता है ये कॉलम ओरिएंटेड होता है। It is not scalable, ये स्केलेबल नहीं होता है कि हम हॉरिजॉन्टली स्केलिंग वगैरह कर सके इसमें, ऐसा नहीं होता है। और ये स्केलेबल होता है जो कि हॉरिजॉन्टली स्केलिंग होती है इसमें। और it is static in nature, ये स्टैटिक इन नेचर होता है और ये डायनेमिक होता है।
ठीक, अब देखो slower retrieval of data, R D B M S के अंदर हम डेटा वगैरह रिट्रीव कर, रिट्रीव करना चाहते हैं वहाँ से तो काफ़ी स्लो डेटा हो रहा होता है रिट्रीव, और HBase में यार बहुत ही फास्ट हो रहा होता है, ठीक है। और it follow ACID property, automaticity, consistency, isolation and durability. आप डी बी एम एस में पढ़े होंगे तो मुझे नहीं लगता कि एक एक करके फिर मुझे बताने की यहाँ पे ज़रूरत है। और ये जो होता है ये follow CAP, consistency, availability and partition tolerance theorem ये फॉलो करता है। और it can handle structure data, और ये जो होता है structure, unstructured as well as semi structured data को हैंडल करता है। स्ट्रक्चर्ड वही होता है ना जो रो एंड कॉलम के फॉर्मेट में होता है ना, उसी को स्ट्रक्चर्ड बोलते हैं। तो ओनली स्ट्रक्चर्ड को फॉलो करता है, ये तीनों को करता है। आर डी बी एम एस जो होता है ये आपका स्पार्स डेटा को हैंडल नहीं कर सकता है, और जो HBase होता है ये आपका डेटाबेस को, जो स्पार्स डेटा होता है उसे हैंडल कर सकता है, ठीक। अब बात करते हैं स्कीमा डिजाइन, ठीक है। HBase के अंदर स्कीमा डिजाइन को थोड़ा जान लेते हैं। तो यहाँ पर क्या दिया हुआ है, HBase table can scale to billions of rows. अब देख लो, HBase table can scale to billions of rows, so billions of rows में स्केल कर सकता है। This table allow you to store terabyte of data in it, ठीक है। अब ये जो टेबल होता है ये आपको अलाउ करता है, अनुमति देता है कि आप टेराबाइट्स ऑफ डेटा को वहाँ पे स्टोर कर सकते हैं। अब समझ लो कितनी बड़ी चीज़ है ये। The HBase table support the high read and write throughput at low latency. अब देखो लो लेटेंसी यानी कि बहुत ही कम समय में, सेकेंड्सों में, सेकेंड में आपकी जो होती है ना रीड एंड राइट बहुत ही फास्ट होती है, बहुत ही हाई लेवल की प्रोवाइड करता है सपोर्ट कि रीड राइट आप बहुत ही ज़्यादा स्पीड से कर सकते हो, ठीक है। थर्ड नंबर क्या है, the HBase schema design is very different compare to the relational database schema design. और जो इसका स्कीमा डिज़ाइन होता है ना एक बहुत ही डिफरेंट होता है, जो रिलेशनल डेटाबेस वगैरह पहले डिज़ाइन वगैरह करते थे, ठीक है, जो होता है उससे काफ़ी डिफरेंट होता है, ठीक। HBase schema row key column family column qualifier individual and row value size limit, ठीक। Consider below is the size limit when designing schema in HBase. अब देखो जो भी स्कीमा डिजाइन करते हैं कुछ रो की कॉलम फैमिली और जो कॉलम क्वालिफायर होते हैं, ये सभी चीज़ों कुछ लिमिटेशन भी होती हैं। तो लिमिटेशंस कितनी किसकी होती है तो उसे समझ लेते हैं। रो जो की हो जो होती है ना वो फोर के बी पर की होनी चाहिए, ठीक। कॉलम फैमिली जो होती है not more than ten columns per table, her table में आपकी जो होती है दस कॉलम से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए फैमिली, ठीक है। कॉलम क्वालिफायर्स क्या होता है, सोलह के बी पर क्वालिफायर होना चाहिए। इंडिविजुअल वैल्यूज का क्या होता है, less than ten M B per cell होनी चाहिए। ऑल वैल्यूज सिंगल रो जो होता है ना मैक्सिमम दस एम बी होनी चाहिए। तो ये कुछ लिमिटेशंस हैं, इसे अब याद कर लीजिए। अगर एग्जाम में आपसे आता है ना स्कीमा डिजाइन करने के लिए HBase का, तो यहाँ पर ये कुछ उसकी चीज़ें लिखनी पड़ेंगी आपको, ठीक। अब बात करते हैं अपाचे जू कीपर।
तो जू कीपर को चलो समझते हैं कि ये क्या होता है। तो बात करते हैं जू कीपर की। तो ZooKeeper basically open source server होता है, ठीक है, that reliable coordinate distributed process and application. जो भी डिस्ट्रीब्यूटेड प्रोसेस वगैरह एप्लीकेशन वगैरह होती है ना, उसके लिए रिलायबल होता है, ठीक। तो बेसिकली यार बहुत ही सिंपल है, आप इसे तीनों को पढ़ लीजिएगा, बहुत ही आसानी से आप समझ जाएंगे। और जैसा कि इसमें जे नोड वगैरह का थोड़ा कॉन्सेप्ट आता है ना, तो वो सभी चीज़ें इसमें हैं, तो आप बहुत ही आसानी से समझ जाएंगे, ठीक है। अब जैसे देखो यार, Apache ZooKeeper provides hierarchical file system, एक हायरार्किकल फाइल सिस्टम ये प्रोवाइड करता है, जैसे कि होल हेल्प करता है हमें डिस्कवरी, रजिस्ट्रेशन, कॉन्फ़िगरिंग, लॉकिंग में, इन सभी जगहों पे हमारी हेल्प करता है, ठीक है। और कुछ रिसोर्स यूटिलाइजेशन की कुछ डिटेल्स हैं, जैसे ZooKeeper cluster monitor memory heap and non heap on the J node. J node पे जो भी मेमोरी को मॉनिटर करना होता है ना, जू कीपर क्लस्टर जो होता है ना, वो जे नोड की जो मेमोरी होती है उनको मॉनिटर करता है, ठीक है। And get alerts of change in resource consumption, resource consumption में जो भी चेंजेस वगैरह आते हैं ना, उसकी अलर्ट्स वगैरह भी वो सेंड कर रहा होता है। और देखो ये automatically collect graph and get alerts on garbage collection iteration, heap size and usage thread. Garbage collection यहाँ पे क्या है, जावा में गार्बेज कलेक्शन का कॉन्सेप्ट, अगर आप जावा पढ़ें तो गार्बेज कलेक्शन आपको पता होगा, ठीक है। ये एक जावा का एडवांटेजेस है कि कैसे मेमोरी डेटा वगैरह डिलीट वगैरह हो रही होती हैं, वो सभी चीज़ें जावा में है। तो गार्बेज कलेक्शन बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है, मेमोरी इफिशियंट तरीके से जावा यूज करता है, ठीक। Make sure the total node count inside ZooKeeper is tree is consistent, ठीक। तो ये कुछ जू कीपर के कॉन्सेप्ट हैं, इसे आप एक बार पढ़ लीजिएगा सिंपल सा, मुझे नहीं लगता यार बहुत डिटेल्स मुझे बताने की ज़रूरत यहाँ पे है, सभी चीज़ें यहाँ पे लिखी हुई हैं, इसलिए मैं यहाँ पे बता नहीं रहा हूँ इसे अच्छे से, तो आप इसे पढ़ लीजिएगा, आपको समझ में आ जाएगा, ठीक। अब IBM big data strategy की बात कर लेते हैं। तो basically IBM big data strategy भी यहाँ पे मैंने अच्छे से नोट्स दे दिया है, तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसको आप एक बार पढ़ेंगे तो ये चीज़ें भी आपको अच्छे से समझ में आ जाएंगी। ये थ्योरी यार मैं मुझे नहीं लगता ना समझाने की ज़रूरत है, आप पढ़ सकते हो, पढ़कर खुद समझ सकते हो। तो मुझे नहीं लगता कि इसे मैं बताऊं और आपका टाइम इसमें कंज्यूम हो, तो स्क्रीनशॉट लो और पढ़ लो। तो अब बात करते हैं इंट्रोडक्शन टू इन्फोस्फेयर की, ठीक है। तो इन्फोस्फेयर के बारे में थोड़ा देख लेते हैं। तो यहाँ पर दिया इंट्रोडक्शन टू इन्फोस्फेयर। तो यार बेसिकली अभी काफ़ी सिंपल, जैसे इन्फोस्फेयर जो होता है ना, ये एक तरह का इंफॉर्मेशन सर्वर प्रोवाइड करता है, ठीक है, और एक सिंगल प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करता है। किस लिए सिंगल प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करता है? डेटा इंटीग्रेशन इन गवर्नेंस के लिए, ठीक है। बेसिक सबसे बड़ा इसका एडवांटेज है ना, सिंगल प्लेटफॉर्म हमें प्रोवाइड करता है, एक ही जगह पे सभी चीज़ें हो रही होती हैं। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है IT sector के लिए, बिजनेसेस के लिए। तो यहाँ पर सभी चीज़ें थ्योरेटिकल ही दी हुई हैं, तो एक बार थ्योरी आप पढ़ेंगे तो ये भी चीज़ें आपको अच्छे समझ में आ जाएंगी, ठीक। तो अब बात करते हैं big insights and big seats की, ठीक है। तो इसे चलो समझते हैं। तो बिग इनसाइट्स क्या होता है इसे समझते हैं हम लोग। तो बिग इनसाइट ये सॉफ्टवेयर प्लेटफॉर्म फॉर डिस्कवरिंग, एक तरह का सॉफ्टवेयर प्लेटफॉर्म है, किस लिए है? Discovering, analysing and visualising data from disparate sources, ठीक है। उसके बाद the flexible platform is build on an an Apache Hadoop open source framework that run in parallel on commodity available low cost hardware.
अब देखो ये अपाचे हडूप जैसे कि ओपन सोर्स फ्रेमवर्क है, अपाचे हडूप जो कि ओपन सोर्स फ्रेम फ्रेमवर्क है, और जहाँ पर ये रन हो रहा होता है कमोडिटी हार्डवेयर जो मैंने बताया था लो कॉस्ट के जो हार्डवेयर्स वगैरह होते हैं ना, हमें पैरेलली ये रन हो रहा होता है, ठीक। अब देखो बिग सीट का क्या है, big sheet is a browser based analytic analytic tool. ये एक ब्राउजर बेस्ड एनालिटिक टूल होता है। बिग सीट जो होता है ये एक ब्राउजर बेस्ड एनालिटिक टूल होता है, included in the InfoSphere big insights console that you can you can use to break large amount of unstructured data into consumable situation specific business context, ठीक है। जो अनस्ट्रक्चर्ड डेटा होता है ना उसे हम ब्रेक कर सकते हैं, जो लार्ज अमाउंट में अनस्ट्रक्चर्ड डेटा होता है आपका उसे हम ब्रेक कर सकते हैं consumable situation specific businesses context के लिए, ठीक है। अब देखो यहाँ पे these these deep insight help you to filter and manipulate data from sheets even further. Okay, I hope कि big sheets and big insight आपको समझ में आ गया होगा। अब इंट्रोडक्शन टू बिग एसक्यूएल देख लेते हैं कि बिग एसक्यूएल का कॉन्सेप्ट क्या है, इसे आप अच्छे समझिएगा क्योंकि ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक। तो यहाँ पर देखो IBM big SQL is a high performance massively parallel processing. जो आईबीएम का बिग एसक्यूएल है ना ये हाई परफॉर्मेंस प्रोवाइड करता है जो कि पैरेलल प्रोसेसिंग के लिए। SQL engine for Hadoop that makes querying enterprise data from access across the organization an easy and secure experience. अब देखो इसका जो एसक्यूएल इंजन है ना फॉर हडूप के लिए, ये जो बिग एसक्यूएल जो है, ठीक है, तो ये जो होता है बहुत ही easy and secure experience provide करता है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के लिए, ठीक है। अब देखो a big SQL query can quickly access a variety of data source including HDFS, RDBMS, NoSQL databases, object store and web HDFS by using a single database connection. ये ध्यान देना, ये जो बिग क्वेरी होती है ना can quickly access variety of data sources, ये बहुत ही जल्द से जल्द ना वैरायटी ऑफ डेटा को सोर्सेज को एक्सेस कर सकता है, बल्कि using a single database connection, ये समझ देना, बस सिंगल डेटा ऑफ कनेक्शन, ठीक है, और best in class analytic capabilities, ठीक है। I hope की चीज़ आपको समझ में आ गए होंगे। अब देखो हाउ बिग एसक्यूएल वर्क्स। अब देखो big SQL robust engine executes complex query for relational data and Hadoop data. जो रिलेशनल डेटा के कुछ कॉम्प्लेक्स क्वेरीज वगैरह होती है वो रन कराने के लिए हम इसका यूज करते हैं। हडूप वगैरह का डेटा जो होता है वहाँ पर इसके लिए रन करते हैं, ठीक है। Big SQL provides an advance SQL compiler, ये हम एक एडवांस एसक्यूएल कंपाइलर भी प्रोवाइड करता है, and cost based optimizer for efficient query execution, ठीक। और combining these with a massive parallel processing engine help distribute every execution across node in a cluster, ठीक। आई होप कि सभी चीज़ें आपको अच्छे समझ में आ गई होंगी। तो first of all congratulation to all of you जिन लोगों ने अभी तक वीडियो देखी। तो ये वीडियो हम लोग की हैप्पी एंडिंग हो गई है। तो हम लोग इस वीडियो का टारगेट 300 का लाइक रख रहे हैं, तो यार प्लीज़ एक लाइक करो, कमेंट करके मुझे बताओ कि वीडियो आपको कैसी लगी। Thank you so much for watching this video.